हेलो बच्चों, मेरा नाम है अभिनव पाठक और मैं लेकर आया हूं आपके पास क्लास टेंथ का अगला One Shot, जिसका चैप्टर का नाम है दो चर वाले रैखिक समीकरण युग्म। ठीक है, हम लोग पहले भी दो One Shot कंप्लीट कर चुके हैं अपने। पहला हम लोगों ने वास्तविक संख्याओं का One Shot देखा था, रियल नंबर्स के बारे में जाना था। दूसरा जो One Shot हमने देखा था वो त्रिकोणमिति के परिचय के बारे में जाना था। बीच से हमने एक One Shot उठाया था ताकि ऐसा ना लगे कि सब सर एकदम हमारा स्टार्टिंग का नहीं, सर कुछ बीच का थोड़ा इंटरेस्टिंग चैप्टर भी था, इसलिए मैंने बीच से उठाया था। मैंने आप लोगों के कमेंट भी पढ़े थे, जो आप लोगों ने कमेंट किए थे दोनों लेक्चर्स में, जो कमेंट करते हो आप सभी लोग, मैं जरूर पढ़ता हूं उनको, तो सभी लोग जरूर कमेंट किया करो। मैं सभी से यह कहता हूं कि जरूर जैसा आपको वीडियो लगा करे आप जरूर उसको कमेंट किया करो, जरूर बताया करो कि कैसा था One Shot या आगे आपको क्या उससे अपेक्षा है, कि आगे आपको किस चैप्टर का One Shot चाहिए। तो उसी को रखते हुए कि आगे जो हमारे पास ये थर्ड चैप्टर है दो चर वाले रैखिक समीकरण युग्म, उसका आज हम One Shot आपके लिए आए हैं। सबका कराएंगे, परेशान नहीं होना, ये नहीं सोचना कि सर बहुत धीरे चल रही, सर रोज नहीं One Shot आ रहा है, ऐसी कोई दिक्कत नहीं कि रोज One Shot नहीं आ रहा। अपने पास टाइम है, हम पूरे One Shot करा देंगे सारे को, जो अपने पास मॉडल पेपर वगैरह है, जो भी चीजें हैं, जब तक आपका एग्जाम आएगा तब तक आपकी पूरी तैयारी करा देंगे, बिल्कुल भी उसके लिए परेशान नहीं होना है आप लोगों को। ठीक है, आप लोग बस साथ में लगे रहो, पढ़ते रहो मन से, पूरा One Shot कंप्लीट किया करो, शॉर्ट में रिवाइज कराते हैं। और मैं कोशिश करता हूं कि हर टॉपिक का क्वेश्चन आपके पास होना चाहिए। आपने दो One Shot देखे होंगे, आप ऐसे One Shot देखेंगे आपको One Shot बहुत मिल जाएंगे यूट्यूब पे, ऐसा नहीं कि नहीं पढ़े, वहां पे काफी One Shot मिल जाएंगे। लेकिन जो मैं One Shot आपको देता हूं ना, उसमें सारे वो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराता हूं, सारे कॉन्सेप्ट वो कंप्लीट कराता हूं, ताकि आपका पूरा रिवीजन हो जाए। ऐसा नहीं है कि सिर्फ आपको टॉपिक आता हो, टॉपिक के अलावा उस पर जो क्वेश्चंस फ्रेम होते हैं, जो उस पर क्वेश्चन बनते हैं, जो बोर्ड के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, वो एक एक क्वेश्चन मैं आपको वहां पर कराता हूं, जिससे क्वेश्चन उसी टाइप का क्वेश्चन सेम आपको एग्जाम में मिलेगा और डेफिनेटली मिलेगा, ऐसा कोई दिक्कत नहीं। तो आज जो हमारे पास चैप्टर है दो चर वाले रैखिक समीकरण युग्म, इसकी आज चर्चा करेंगे। बहुत इंटरेस्टिंग चैप्टर है, नाइन्थ में भी इसका बेसिक आप पढ़ चुके हो, वहां पर बस ये युग्म हटा दो तो वो आप पढ़ चुके हो। दो चर वाले रैखिक समीकरण, उनके बारे में बेसिक परिचय आप जानते हो कि दो चर वाले जो रैखिक समीकरण होते हैं उनका आप बेसिक पार्ट समझते हो। मैं अभी शॉर्ट में थोड़ा सा उसको भी रिवाइज करा देता हूं जो नाइन्थ में हम लोग पढ़ने पढ़े थे और उसको टेंथ में यूज है। जिस चैप्टर में जिसका यूज होता है मैं उसका थोड़ा सा एस्पेक्ट जरूर बता देता हूं पीछे चैप्टर से भी। जैसे मैंने वास्तविक संख्या पढ़ाया था तो पहले संख्याओं के बारे में बता दिया था, हो सकता है कुछ लोग बोर हो रहे हो कि सर संख्याएं तो हमें आती हैं, लेकिन ऐसे होते हैं कुछ बच्चे, हम सभी को लेके चलते हैं ना, कि कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो संख्याओं को भूल चुके होते हैं कि सर क्या थी संख्याएं, वो कंफ्यूज में रहते हैं कि परिमेय संख्याएं कौन सी संख्याएं थी, सब प्राकृत और पूर्ण में क्या अंतर था, कौन जीरो से स्टार्ट होती थी, कौन वन से स्टार्ट होती थी, इसलिए थोड़ा सा उसका बेसिक परिचय दे देते हैं। ऐसे ही सेकेंड चैप्टर हम लोगों ने त्रिकोणमिति का परिचय समझा। त्रिकोणमिति हमारे पास एकदम नया था तो उसको बेसिक से ही समझा था, स्टार्टिंग से ही समझा था। आज हम दो चर वाले रैखिक समीकरण युग्म लाए हैं, बहुत ही मजेदार चैप्टर है और इससे लॉन्ग क्वेश्चन बनता है, चार नंबर का, पांच नंबर का, तीन नंबर का, हर टाइप का क्वेश्चन इससे बनता है इस चैप्टर से।
सारे क्वेश्चन करेंगे, शॉर्ट के भी करेंगे, लॉन्ग के भी करेंगे, और जो बीच के लघुत्तरीय प्रश्न होते हैं उनको भी करेंगे, ठीक है। तो ठीक है, फिर आज ये सभी लोग स्टार्ट करते हैं अपने लेक्चर को। आशा करते हैं कि सभी लोग अच्छे होंगे, सब अच्छे से पढ़ाई कर रहे होंगे, क्योंकि बोर्ड एग्जाम पास में है तो सभी मन से पढ़ाई कर रहे होंगे। आप देखो दो तीन महीने का टाइम अपने पास बचा है, चार महीने का मुश्किल से, क्योंकि अभी तो ये इस महीने में तो काफी छुट्टियां हो जाती हैं, दशहरा हो जाता है, दिवालियां हो जाती है, तो इन सबकी काफी छुट्टियां हो जाती है। उसके बाद दिवाली के बाद फिर कोई छुट्टी नहीं, फिर मन से पढ़ाई चलती है अपनी। तो अभी जो अपनों के पास टाइम है ये गोल्डन पीरियड है, अभी हमें मन से पढ़ाई करनी है, सारे वन शॉट एक एक करके हमें कंप्लीट करना है। तो आप लेक्चर्स देखिए, वन शॉट देखिए, जब डिटेल लेक्चर वन शॉट दोनों का मिक्स होएगा ना, वन शॉट तो रिवीजन का होता है ना, कि आप जब इसको रिवाइज करेंगे तो आपको लगे कि नहीं कुछ हमें यहाँ से मिला। जब इस लेक्चर को हमने पूरा देखा मन से, पूरा मन से एक बार लेक्चर देखा करिए, जो भी आपने पीछे अगर दो लेक्चर वो नहीं देखे तो उनको देखिए फिर से, और उसको मन से एक बार देखिए, शांति से बैठिए। ज्यादा लंबे नहीं है, एक डेढ़ घंटे के लेक्चर है, डेढ़ घंटे आराम से आप बैठ सकते हैं लगातार, ऐसा नहीं। वही थोड़ा प्रैक्टिस करनी है कि हमें बैठना भी आना चाहिए कि डेढ़ घंटे हम लगातार बैठ पा रहे हैं कि नहीं बैठ पा रहे, हम लगातार हमारे डेढ़ घंटे ये माइंड हमारी वो सारी चीजें ले पा रहा है कि नहीं ले पा रहा है, वो बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो चलते हैं जहाँ बिना देरी के स्टार्ट करते हैं अपना वन शॉट, जिसका नाम है दो चर वाले रैखिक समीकरण युग्म। तो इस लेक्चर में हम लोग क्या-क्या पढ़ने वाले हैं, बेसिक उसकी बात कर लेते हैं। हम लोग क्या-क्या चीजें जानेंगे। पहले तो हम जानेंगे इसका नाम का मतलब, कि दो चर वाले रैखिक समीकरण युग्म का नाम जो लिखा है इसका मतलब क्या है। किसी के नाम का मतलब जानेंगे तो वो चीज ज्यादा अच्छे से समझ में आएगी, ठीक। युग्म का मतलब तुम लोग जानते हो ना, बस दो चर वाले रैखिक समीकरण तो जानते हो, युग्म का मतलब बस इतना हो जाता है कि जोड़ा, युग्म मतलब प्रेयर, पेयर मतलब कि दो लोगों का जोड़ा। जैसे आपके जूतों का जोड़ा होता है, हमेशा एक दो जोड़ी तीन जोड़ी, जोड़ी बोलते हो ना। कपड़े भी जोड़ी बोल देते हो कि शर्ट और पैंट है तो जोड़ी बोल देते हैं कि सर दोनों का कॉम्बिनेशन चाहिए। तो जोड़ी मतलब कि जहां पर दो लोगों की बात हो रही है, जोड़ा मतलब युग्म, युग्म मतलब पेयर, ये आपस में सब जुड़े हुई हैं तो दो समीकरण होंगे वहां पर, उसको युग्म कह देंगे या जोड़ा कह देंगे। बेसिक सी बात इतनी करनी है। तो पहले हमें इसी के बारे में जानना है, फिर हमें इसका हल देखना है कि दो चर वाले रैखिक समीकरण युग्म जो है वो हल कैसे किए जाते हैं। इनका हल ही हमें ज्ञात करना है इस पूरे चैप्टर में। उसकी तीन विधियां हैं, बहुत छोटी छोटी और इंपॉर्टेंट विधियां हैं, बड़ी मजेदार हैं, हमेशा काम आएंगी। टेंथ के बाद भी आप इलेवन ट्वेल्थ हर जगह ये विधियां काम आएंगी, जिसका नाम है एक पहली ग्राफी विधि, फिर विस्थापन विधि, फिर हमारे प्रतिस्थापन विधि, फिर हमारे पास विलोपन विधि। तीन हमारे पास विधियां हैं, ग्राफी विधि, प्रतिस्थापन विधि और विलोपन विधि। ग्राफी विधि इंग्लिश में हम ग्राफिकल मेथड बोल देते हैं, प्रतिस्थापन विधि को हम बोल देते हैं सब्स्टिट्यूशन मेथड, और विलोपन विधि को हम बोलते हैं एलिमिनेशन मेथड। तीनों की अभी चर्चा एक एक करके हम कर लेंगे। पहले हम समझते हैं दो चर वाले रैखिक समीकरण युग्म के बारे में।
और हम कहते हैं युग्म से पहले थोड़ा नाइन्थ में ले चलते हैं आपको। दो चल वाले रैखिक समीकरण हमने एक चैप्टर वहां पे पढ़ा था, वहां युग्म शब्द नहीं था। तो पहले समीकरण तक पहुंचते हैं कि इस बात का मतलब क्या है। तो स्टार्ट कर रहे हैं अपने लेक्चर को, आज ये सभी लोग और मन से पूरे लेक्चर को देखेंगे, फिर हमें बताएंगे कि कैसा था लेक्चर। हम सारे लेक्चर्स के आपके वन शॉट कराएंगे, उसके लिए बिल्कुल भी आपको परेशान नहीं होना, वो जिम्मेदारी मेरी है। बस आपकी जिम्मेदारी एक है कि आपको मन से पढ़ाई करनी है। चलते हैं फिर अपने लेक्चर की ओर। पहले ही हमारे पास जो बात है वो हमारे पास ये है कि दो चर वाले रैखिक समीकरण होते क्या है। नाइन्थ की थोड़ी सी बात कर रहे हैं, ये टॉपिक आप पढ़े हुए हैं, थोड़ा सा हम इंट्रोडक्शन लेंगे। जिसको आता है वो थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड करके देख सकता है, जिसको नहीं आता है वो समझ लेगा, फिर उसके बाद युग्म वाला टॉपिक लेंगे तो मजा आएगा उसको समझने में। जो बात लिखी है सामने कि दो चर वाले रैखिक समीकरण, सबसे पहले पीछे से चलते हैं। समीकरण का मतलब क्या होता है, छोटी सी बात उठाते हैं। समीकरण क्या होता है? समीकरण पहचानने का बेस्ट तरीका है जहां पर भी आपको इक्वल का साइन लिखा मिल जाए, इक्वल का साइन लिखा मिल जाए, वो समीकरण होता है। बस जहां पर भी बराबर का चिन्ह लगा हो, मतलब यह है कि बराबर का चिन्ह अगर लगा होगा तो उसके एलएचएस मतलब कि बाएं साइड कुछ लिखा होगा और उसके आरएचएस दाएं साइड भी कुछ लिखा होगा। सिंपल सी बात यह। तो जब आपको एलएचएस, आरएचएस और उसके बीच में लगा एक इक्वल का साइन दिख जाए तो बस ये समीकरण का ही रूप है। बस बेसिक सी बात इतनी याद रखो। तो समीकरण कैसे पहचानोगे कि किसी भी समीकरण को पहचानने के लिए सर हमें बराबर का चिन्ह देखना है कि अगर वहां पर बराबर का चिन्ह लगा हुआ है तो सिंपल वो समीकरण को रिप्रेजेंट करता है, इक्वेशन को रिप्रेजेंट करता है। तो समीकरण में क्या होता है, दो चीजें, हम तीन चीजें देख सकते हैं कि एलएचएस बाय आरएचएस। अगर इक्वल का साइन लगा है तो सिंपल सी बात है उसके इस तरफ कुछ लिखा होगा, उस तरफ कुछ लिखा होगा, तो एलएचएस आरएचएस तो मिल ही गया। सिंपल हमें इक्वल का साइन मेन इंपॉर्टेंट है कि ये हमें लगा मिल गया, तो बाएं पक्ष और दाएं पक्ष में तो कुछ लिखा ही होगा। तो ये बेसिक बात हो गई समीकरण की, ठीक। इसके बाद आ जाओ रैखिक का मतलब क्या है। सर रैखिक का मतलब ये होता है जब समीकरण में किसी भी चर की घात एक हो। रैखिक का मतलब घात एक, बस और कोई मतलब नहीं। रैखिक का मतलब ये होता है, रैखिक, रैखिक का मतलब क्या होता है कि वहां पर जो घात लगी होगी वो सर एक होगी। घात क्या होगी, एक होगी। बस बेसिक सी बात इतनी याद रखो। जब किसी समीकरण में रैखिक की घात एक होगी तो उसे हम रैखिक समीकरण बोलेंगे। आगे लिखा है हमारे पास चर और दो, दो चर का मतलब वहां पर दो चर होंगे, जैसा कि हमने बेसिक रूप में ये लिखा two A X plus B Y plus C equal to zero. एक मैं अपने मन से एक समीकरण लिखता हूं, मान लो मैंने एक समीकरण लिखा, फॉर एग्जाम्पल मैंने एक समीकरण लिखा two x plus three y minus का सिक्स इक्वल टू हमारे पास लिखा है जीरो। तो सबसे पहले चर और अचर की बात समझ लेते हैं। यहां पर x और y दो चीजें ऐसी हैं जिनके मान हमें नहीं पता है, तो जिनके मान हमें नहीं पता होते हैं वही बेसिकली चर होते हैं, या जिनका मान परिवर्तित होता रहता है, निश्चित नहीं रहता है, समय के साथ परिवर्तित होता रहता है। एक्स वाई के मान बहुत अनंत मान हो सकते हैं समीकरण के लिए, तो एक्स और वाई यहां पर अपरिमित रूप से हो सकता है। जिनके मान हमें नहीं पता होते हैं, जिनका मान समय के साथ बदलता रहता है, वो क्या होते हैं, चर होते हैं। सो सिंपल यहां पर चर कौन से हैं, सर यहां पर अगर हम चर देखें तो चर हमारे पास x और y है, ठीक। कोई जरूरी नहीं कि x और y के रूप में लिखा हो, हो सकता समीकरण कुछ इस रूप में दे दे, two u plus three v minus का सिक्स इक्वल टू जीरो। यहां पर u और v के रूप में दे दिया, x y है, कहीं u v लिखा हो, कहीं पी क्यू लिखा हो, तो उसके लिए कंफ्यूज नहीं होना। बस मैक्सिमम आपको समानता आपको प्राय आपको एक्स वाई ही मिलेगा, क्योंकि वहां पर क्या होता है कि जो गणित में आप स्टैंडर्ड जो फॉलो किया जाता है तो एक्स वाई और जेड जो होते हैं वो हमारे पास चर के लिए यूज किए जाते हैं। यू वी भी कहीं लिखा मिल जाए वो भी चर के लिए यूज किए जाते हैं, ऐसी कोई दिक्कत की बात नहीं। और ए बी जो लिख देते हैं, ये सी डी लिख देते हैं, ये प्राय ये होता है कि अचर के रूप में यूज किए जाते हैं। अचर क्या होते हैं? जिनका मान निश्चित रहे, जिनका मान कभी परिवर्तित नहीं होता है। तो यहां पर अचर क्या है सर? यहां पर अचर अगर हम देखें तो ये हमारे पास जो माइनस सिक्स यहां पर लिखा है ये अचर है, जिसका मान कभी परिवर्तित नहीं होता है। तो चर वो मान होते हैं जिनका मान परिवर्तित होता रहता है। यू वी के रूप में हो सकता है, उसके लिए कंफ्यूज नहीं होना, क्या सर यू वी के रूप में नहीं हो सकता? हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन प्राय आपको जो मिलेगा वो आपको एक्स वाई के रूप में ही लिखे मिलेगा। माइनस सिक्स यहाँ पर एक अचर है, ये दो अचर है, तीन अचर है, लेकिन इसके साथ मतलब इन चर के साथ जो ये गुणांक लगे वो अचर है। गुणांक समझ रहे, जो आगे लिखा है उसके साथ गुणा में, एक्स के साथ गुणा में क्या लिखा है दो, वाई के साथ गुणा में क्या लिखा है तीन, तो ये गुणांक है। एक्स का गुणांक दो, वाई का गुणांक तीन। तो दो चर वाले रैखिक समीकरण युग्म का मतलब क्या हुआ? समीकरण का पहले वही बात करते हैं। दो चर वाले रैखिक समीकरण, समीकरण समझ लिए कि इक्वल का साइन होगा, रैखिक मतलब की घात एक होगी और दो चर होंगे और दोनों चर की देखो यहां पर घात जो है वो एक है, एक्स की घात भी एक है, वाई की घात भी एक है। तो दो चर वाले रैखिक समीकरण वो समीकरण होते हैं सर जिसमें तो दो तो चर होंगे, उन समीकरणों में जो घात होगी वो हमेशा एक होगी। रैखिक का मतलब होगा कि घात एक है, बस यही बेसिक सी बात है दो चर वाले रैखिक समीकरण के बाद। ये इसका नाम का मतलब है, ये इसका व्यापक रूप है। व्यापक रूप समझते हो, जनरल फॉर्म है कि ए बी की वैल्यू कोई भी यहां पर अचर हो सकती है। व्यापक रूप हमने लिख दिया कि यहां पर ए और बी की कोई भी अचर वैल्यू यहां पर हो सकती है, और एक्स वाई और ये सी जो, जो हमारे पास एक्स और वाई लिखा है ये हमारे पास क्या है, ये सर चर है, ये आपको पता है कि ये चर है, ये ए बी सी जो लिखे हैं वो अचर है, इक्वल का साइन लगा है, समीकरण है, इक्वल आर एच एस में कुछ लिखा है जीरो वो लिखा रहने तो कोई दिक्कत नहीं। तो ये बेसिक बात होती है एक चर, ये दो चर में रैखिक समीकरण के बारे में। ऐसे अगर एक चर में लिखा है, मान लो ये लिख दे केवल two x equal to five, तो ये क्या है, एक चर में समीकरण हो जाएगा, एक चर में रैखिक समीकरण, रैखिक समीकरण, ठीक, कि यहाँ पर सर x केवल एक चर है तो वो एक चर में रैखिक समीकरण हो गया। तो ये बेसिक बेसिक सी बात है किसी बात को समझने के लिए कि दो चर वाले रैखिक समीकरण क्या होते हैं, वो हमने बेसिक में समझ लिया। ये मतलब है दो चर वाले रैखिक समीकरण का कि यहाँ पर दो का मतलब दो, चर का मतलब जिनका मान परिवर्तित होता रहता है, रैखिक मतलब है घात एक, और समीकरण का मतलब होता है वो आप जानते हैं कि इक्वल टू के sign L H S R H S में कोई लिखा होगा तो वही हमारे पास समीकरण होगा। ठीक, अब अगर इसी में ये लग जाए कि दो चर वाले रैखिक समीकरण युग्म, बस एक शब्द नया जुड़ गया युग्म। ये युग्म का मतलब ही होता है जोड़ा, जैसा कि मैंने लिखा अभी पीछे कि युग्म का मतलब होता है जोड़ा या पेयर। सिंपल सी बात है, युग्म का मतलब क्या होता है? जोड़ा या पेयर। कोई चीज अगर जोड़े के रूप में दी गई है, पेयर के रूप में दी गई, ठीक, जैसे कि पति पत्नी पेयर है, एक जोड़ा है, बोलते हैं ना उसको शादी में कि जोड़ा है वो, तो जोड़ा मतलब कि वो क्या है, युग्म है, एक दो लोगों से मिलकर एक समीकरण, मतलब एक युग्म बना रहे हैं, दो समीकरण मिलकर एक युग्म बना रहे हैं, तो क्या हो जाएगा, वो हमारे पास जोड़ा हो जाएगा। तो इसका अगर हम व्यापक रूप लिखें, इसका हम अगर सिंपल सा पहले एक एग्जाम्पल के लिए कोई दो समीकरण युग्म लेते हैं, मान लो हमने लिया कि यहां पर हमने लिखा कि ये पहला हमारे पास समीकरण है two x plus three y minus six equal to zero, और दूसरा समीकरण ये है कि four x minus seven y plus का एट इक्वल टू जीरो। इस बार हमने क्या किए, दो समीकरण ले लिए, एक ये एक ये। तो जब दो समीकरण ले लिए साथ में तो उसको युग्म बोल देंगे, जोड़ा बोल देंगे। इसी का व्यापक रूप आपको लिखना है तो व्यापक रूप कैसा हो जाएगा सर, हम व्यापक रूप के लिए लिखते हैं a one x plus b one y plus का सी इक्वल टू जीरो। ऐसे ही हम लिख देंगे ए टू एक्स, यहाँ पे सी वन लिख देते हैं, a two x plus b two y plus का c two equal to zero. तो ये क्या हो जाते हैं, ये सर व्यापक रूप हो गया समीकरण युग्म का। ये समीकरण युग्म का रैखिक समीकरण जो है इसके युग्म का व्यापक रूप हो गया कि सर यहाँ पर हमारे पास दो समीकरण हो गए, दोनों समीकरणों के लिए हमने ये सब गुणांक भी लिखे, चर ये एक्स वाई हमारे पास चर है और सभी चर की घात जो है वो हमारे पास एक है, एक्स वाई दोनों देखो यहाँ पर भी घात वन है, यहाँ पर भी घात वन, यहाँ पर भी वन, यहाँ पर भी, तो समीकरण की घात सर वन है और दो चर वाले हमारे पास ये सर रैखिक समीकरण हो गए युग्म। युग्म क्यों हो गए, क्योंकि सर हमने दो समीकरण साथ में लिख दिए। तो बस सेम जैसे हमने एक दो चर में रैखिक समीकरण पढ़ा था कि वहां पर एक समीकरण था, यहां समीकरण युग्म हो जाएंगे तो हमारे पास क्या हो जाएंगे, दो समीकरण हो जाएंगे। जैसा कि हमने फॉर एग्जांपल ये लिया कि एक हमने पहला समीकरण ये लिया मान लो और दूसरा समीकरण ये लिया, ठीक। इसमें और चीज एक समझ लेते हैं, ये जो a one a two b one b two c one upon c two, अगर हम ये लिख दें a one upon a two या b one upon b two या c one upon c two, तो ये क्या है, ये हमारे पास इनके गुणांकों का अनुपात है। देखो ये a1 b1 c1 ये क्या है, गुणांक है। मतलब a1 और b1 ये क्या दिख रहा है कि x के साथ a1 गुणांक में है, y के साथ b1 गुणांक में, x के साथ यहाँ पर a2 गुणांक में, y के साथ b2 यहाँ पर गुणांक में। तो ये हमारे पास क्या है, ये सिंपल गुणांकों के अनुपात है। इसका यूज अभी लेंगे, इसीलिए बताने कि गुणांकों का अनुपात क्यों बताया जा रहा है। ये गुणांकों का अनुपात का बहुत बड़ा यूज है, अभी आगे समझेंगे कि क्या यूज है। ये क्या है, ये गुणांकों के में अनुपात लिख लिए। अनुपात मतलब जानते हो, भाग में लिख देना। इन्हीं के गुणांकों को हमने भाग में लिख दिया, ए वन बटे ए टू, बी वन बटे बी टू, सी वन बटे सी टू। तो ये क्या होते हैं, बेसिकली गुणांकों के अनुपात होते हैं। इसका भी यूज आगे हम लेंगे। ये हमने फॉर एग्जांपल दो समीकरण लिखे, तो इसे दो समीकरण में एक हमें दिख रहा है कि दो चर में एक रैखिक समीकरण हमने युग्म में लिखा है। दो चर कौन से, एक्स वाई चर है और हमारे पास रैखिक है, और समीकरण युग्म आपको समझ में आ ही रहा है कि दो समीकरण लिखे, इसलिए ये एक समीकरण युग्म है। तो ये बेसिक बेसिक सी बात हो गई कि दो चर वाले रैखिक समीकरण होते क्या है। ठीक, अब हमने एक चीज और पढ़ी थी नाइन्थ में, याद हो जब हमने ये पढ़ा था दो चर वाले रैखिक समीकरण, तो इसका हमने ग्राफ ही विधि पढ़ी थी, पढ़ी थी वहां पे ग्राफ बनाते थे समीकरण, कोई भी हमारे पास ये समीकरण दिया जाता था तो इसका ग्राफ बनाते थे। कैसे बनाते थे ग्राफ? सर मान लो हमने यहाँ ऐसे ग्राफ बनाते थे, एक्स वाई तल, ये एक्स अक्ष है, ये वाई अक्ष है। अब इस समीकरण का हम ग्राफ बनाते थे तो कोई सरल रेखा आती थी, मान लो कुछ ऐसे आ जाती थी, ये हमेशा क्या होती थी, एक सरल रेखा मिलती थी, याद है ना कि x और y के मान, अभी यहां भी सीखेंगे, परेशान ना होना, अगर नहीं याद है तो परेशान नहीं होना, लेकिन इतना तो याद होगा कि कोई समीकरण होती थी तो उसका हम ग्राफ बनाते थे, x के मान रख के y के मान निकालते थे, y के मान रख के x के मान निकाल के एक सरल रेखा हमें मिल जाती थी सिंपल। तो एक यहां पर क्या मिल जाती थी, एक बेसिक सरल रेखा मिल जाती थी। ऐसे ही जो हमारे पास दो समीकरण होंगे, एक ये है एक ये, तो इससे भी एक सरल रेखा हमें मिलेगी, ये हमें पहली सरल रेखा दे देगी, क्योंकि हम जब भी ग्राफ बनाते थे किसी रैखिक समीकरण का तो एक सरल रेखा प्राप्त होती थी। ऐसे ही इससे एक सरल रेखा हमें मिल जाएगी। ठीक, मतलब कि हमारे पास दो सरल रेखाएं हो जाएंगी, एक यहां से मिलेगी एक यहां से। अब एक बेसिक बात बताना, यहां पर तो केवल एक सरल रेखा थी, अब अगर दो सरल रेखाएं होंगी आपके पास, सीधी सीधी बात समझो, कुछ बनाते हैं, कुछ इंपॉर्टेंट बात ध्यान से सुनना। अगर तुम्हारे पास दो सरल रेखाएं हैं तो सरल रेखाएं दो अगर हैं तो सीधी बात यह है कि उसमें तीन ही कंडीशन एग्जिस्ट करती है। कैसी तीन कंडीशन? कि सर या तो वो दोनों रेखाएं एक दूसरे के समांतर होंगी, अगर वो रेखाएं हमारे पास हैं, मान लो ये दो रेखाएं हैं तो ये दो सरल रेखाएं हैं, या तो वो समांतर हो सकती हैं, अगर वो समांतर नहीं है तो वो प्रतिच्छेदी हो जाएंगी।
अगर वो समांतर नहीं है तो वो प्रतिच्छेदी हो जाएंगी, सिंपल सी बात ये। और अगर वो प्रतिच्छेदी नहीं है तो तीसरी कंडीशन ये एग्जिस्ट कर सकती है कि वो सरल रेखाएं सेम पथ पर है, मतलब उसी से होकर जा रही है, ये उसी के ऊपर दूसरी रेखा है। कहने का मतलब ये है, बात समझो, मान लो तुमने दो समीकरण, इससे एक समीकरण से एक सरल रेखा बनाई, एक इससे बनाई, अगर वो समांतर है पहली कंडीशन कि मान लो एक का समीकरण ऐसे बना एक्स वाई तल पे जो हमने बनाया, फॉर एग्जाम्पल मान लो हम इधर बनाते हैं, इधर ही लिखते हैं, मान लो ऐसे हमने जब एक्स वाई तल पे हमने बनाया, ध्यान से देखना अभी समझ में आ जाएगा कि एक्स वाई तल पे हमने बनाया तो एक रेखा का ऐसी बनी और दूसरी रेखा ऐसी बन गई, तो हमें दिख रहा है कि ये दोनों रेखाएं आपस में कैसी हैं, समांतर है, ये समांतर दिख रही है, ये कंडीशन हमें मिल गई पहली वाली। या तो ये हो सकता है, या फिर सर ये हो सकता है कि एक ऐसी बनी और सर एक ऐसी बन गई, तो वो प्रतिच्छेदी हो गई। अगर वो समांतर नहीं है, सीधी सी बात समझो, एक ऐसी रेखा एक कहीं ऐसी आ रही है मान लो, तो वो पीछे अगर हम बढ़ाएंगे तो कहीं ना कहीं प्रतिच्छेद कर जाएगी, तो वो प्रतिच्छेदी रेखा हो जाती। या तो वो समांतर होगी या वो प्रतिच्छेदी होगी। लास्ट अंतिम कंडीशन ये बन सकती है कि हो सकता कि जो रेखा हमने सर बनाई यहां पर, जो रेखा सर हमने यहां पर बनाई, ये जैसे बनाई, सेम इसी के ऊपर हमें दूसरी रेखा का समीकरण मिल गया, मतलब इसी के जस्ट ऊपर, तो वो हो सकता है कि संपाती हो जाए। इसके अलावा तीसरी प्रकार की कोई कंडीशन एग्जिस्ट नहीं करेगी। खुद से सोच के देख लो, दो रेखाएं बनाओ अपनी पेज पे, देखो इस तीन के अलावा कोई और कंडीशन बना पा रहे हो कि वो तो या तो समांतर है, या वो प्रतिच्छेदी है, या वो एक पथ पर जा रही है। एक पथ मतलब संपाती, एक के ऊपर एक, बस यही तीन कंडीशन एग्जिस्ट करती हैं, इससे ज्यादा कोई कंडीशन नहीं मिलेगी, आप खुद से बनाकर चेक कर सकते हो। तो हमारे पास कौन कौन सी कंडीशन आ जाएंगी सर? या तो ये होगा कि वो रेखाएं हमारे पास समांतर है, ठीक, समांतर हो सकती हैं, या हो सकता है प्रतिच्छेदी है, ठीक, और या हो सकता है संपाती। कैसी होंगी? संपाती। तीन ही प्रकार की रेखाएं एडजस्ट करेंगी। आप कुछ भी करके देख लो, दो रेखाएं लो और कहीं भी आप बना के देख लो सेम पेज पर, या तो वो प्रतिच्छेद कर जाएंगी, अगर आप एक इधर बनाओगे एक इधर बनाओगे तो पीछे बढ़ाओगे तो प्रतिच्छेद कर जाएंगी, या तो वो समांतर होंगी, या वो कहीं नहीं मिलेंगी मतलब समांतर है, या वो एक ही पथ पर होंगी, सेम पथ पर एक रेखा जारी होगी। तो तीन रेखाएं ये हमारे पास एग्जिस्ट करती हैं। जब इससे भी एक सरल रेखा मिल जाएगी, इससे भी एक सरल रेखा मिल जाएगी ग्राफ के माध्यम से, तो ये तीन रेखाएं हमें प्राप्त हो जाती तीन प्रकार की। अब इन्हीं को हम क्या करते हैं, इन दो चर वाले रैखिक समीकरण युग्मों का जब हल करते हैं तो उसकी तीन विधियां हैं। पहली विधि तो हमारे पास ये है कि ग्राफी विधि है, देखते हैं पहली विधि हमारे पास कौन सी है सर। पहली विधि हमारे पास ग्राफी विधि है, ये ग्राफी विधि है, दूसरी विधि प्रतिस्थापन विधि है, ठीक, जिसे हम बोलते हैं कौन सी मेथड इंग्लिश में बोलते हैं, एलिमिनेशन मेथड। ए, प्रतिस्थापन विधि को हम लोग कौन सा मेथड बोलते हैं, सब्स्टिट्यूशन मेथड, कि प्रतिस्थापित करते हैं, वैल्यू परिवर्तित करते हैं, एक्स की वाई में रखते हैं, वाई की एक्स में रखते हैं। और चौथी तीसरी है हमारे पास विलोपन विधि, इसे बोलते हैं एलिमिनेशन मेथड। बहुत ही इंपॉर्टेंट विधियाँ हैं, एक एक करके आराम से डिस्कस करेंगे, सभी के क्वेश्चंस लगाएँगे, सभी से अच्छे अच्छे क्वेश्चन बनते हैं। पहले ग्राफी विधि को समझेंगे, फिर प्रतिस्थापन विधि को, फिर विलोपन विधि को, तीनों को हम एक एक करके समझेंगे। ठीक, ग्राफी विधि से समझने के लिए जो मैंने ये तीन रेखाएँ आपको बताई, इसकी कंडीशन को एक समझ लेते हैं। इसका एक हमने चार्ट बनाया है कि ये तीन प्रकार की अगर रेखाएँ हैं तो इनको कैसे पहचानेंगे। अगर हमें ग्राफ बना लिया तो, तो अच्छी बात है, तो ग्राफ से तो देख के बता देंगे, दिख जाएँगे कि प्रतिच्छेद कर रही है कि समांतर चल रही है कि एक ही पथ पर चल रही है। अगर हमने ग्राफ नहीं बनाया, डायरेक्टली क्वेश्चन आ गया कि उसने दो समीकरण लिखे ऐसे, पहला और दूसरा, और बताओ, पूछेगा कि बताओ ये दोनों सरल रेखाएँ एक दूसरे को प्रतिच्छेद करती हैं या संपाती हैं या समांतर है, तीनों में से कोई पूछ देगा तो आपको कैसे बताना है उसकी बात अब कर लेते हैं। तो ये तो तीन मेथड है, इनको एक एक करके डिस्कस करेंगे। इससे पहले हम क्या करते हैं, इन तीन रेखाओं के बारे में कंडीशन समझ लेते हैं कि क्या-क्या कंडीशन है। एक ही चार्ट में तीनों चीजें लिखी हैं, या तो रेखाएँ प्रतिच्छेदी हो सकती हैं, या संपाती होंगी, या हमारे पास समांतर होंगी। ठीक, तीन ही प्रकार की एग्जिस्ट करेंगी। प्रतिच्छेदी का मतलब तुम्हें समझ में आई गया कि क्या मतलब है प्रतिच्छेदी का। सर प्रतिच्छेदी का मतलब यह है कि जब रेखाएँ कुछ इस प्रकार से हो, एक ये है, नीचे बना ले, छोटी सी बना देते हैं, ये कुछ इस प्रकार से है प्रतिच्छेदी। प्रतिच्छेदी का मतलब है कि कहीं पर ये प्रतिच्छेद करेंगी, काटेंगी, और जहाँ पर वो काटती है वही उस रेखा का क्या हो जाता है, हल हो जाता है। मान लो हमने ए कॉमा बी लिख दिया, इस बिंदु पर काट रही है तो वही उस रेखा का क्या हो जाएगा, हल। और प्रतिच्छेदी रेखा में हमें क्या मिलेगा, केवल एक ही हल मिलेगा, जिसे हम अद्वितीय बोलते हैं। अद्वितीय का मतलब समझते हो ना, बहुत बार शब्द आ रहा होगा ये, यूनिक, उसके जैसा दूसरा कोई नहीं होगा, केवल एक होगा। मतलब कि केवल यही एक बिंदु मिलेगा जहाँ पर ये दोनों प्रतिच्छेद करेंगी तो वही उसका एक हल हो जाता है। प्रतिच्छेदी रेखा मतलब कि एक बिंदु पर काटेगी, एक बिंदु पर काटेगी मतलब एक हल मिलेगा, तो सिंपल उससे ही हम बोलते हैं कि केवल एक हल मिलेगा, अद्वितीय हल मिलेगा या यूनिक हल मिलेगा, सिंपल उसके जैसा दूसरा नहीं मिलेगा। ठीक, ये हो गई पहली कंडीशन। या हो सकता है कि वो रेखाएँ संपाती हो। संपाती का मतलब क्या है कि सर संपाती का मतलब है कि एक रेखा तो ऐसे मिली और दूसरी रेखा जो मिली वो सेम इसी के ऊपर मिल गई, ये इसी के ऊपर सेम पथ पर। ठीक, अब एक छोटी सी बात बताओ, जब यहाँ पर एक बिंदु पर काट रही थी तो हमें क्या मिला, एक हल मिला। यहाँ पर कितने बिंदुओं पर काट रही है, इस रेखा पर सर अनंत बिंदु स्थित होंगे। सर यहाँ पर भी एक बिंदु है, यहाँ पर भी, यहाँ पर अनंत बिंदु ऐसे स्थित होंगे, उन सबको काट रही है, ये दिख रही है उसी रेखा पर सेम रेखा है, मतलब ये अनंत बिंदुओं पर काट रही है। अनंत बिंदुओं पर अगर काट रही है तो रेखा कैसी हो जाएगी सर, रेखा हमारे पास जो होगी वो अपरिमित रूप से अनेक हल देने वाली है हमें।
ठीक, मतलब इसके जो हल मिलेंगे वो अनंत हल मिलेंगे, अपरिमित हल मिलेंगे, कोई काउंट नहीं, क्योंकि रेखा बिंदुओं से मिलकर ही तो बनी होती है। और यहाँ पर ये उसी बिंदुओं पर दूसरी फिर से रेखा बना दी तो सिंपल वो अनेक बिंदुओं को काट रही है, अनंत बिंदु से रेखा पर उपस्थित हो गए तो सिंपल हमारे पास अपरिमित रूप से हमें कितने हल मिलते हैं, अनेक हल मिल जाते हैं। तो इसमें हमें अनेक हल मिलेंगे। समांतर रेखाएं तुम्हें पता है कि कभी एक दूसरे को नहीं काटती हैं, तो इस वजह से इसमें कोई हल हमें नहीं मिलता है। ये इधर चली जाएगी इधर, ये नीचे इधर चली जाएगी इधर, यहां पर हमें कोई हल नहीं मिलेगा क्योंकि किसी भी बिंदु पर ये काटेगी ही नहीं, तो कोई हल ही नहीं मिलेगा। ये बेसिक बेसिक सी बात हो गई। तो क्वेश्चन कैसा बनेगा, क्वेश्चन ऐसे ही बनता है कि आप इससे पूछेगा, देखो क्वेश्चन है आगे, मैंने क्वेश्चन लिया है, देखो ये क्वेश्चन है एक आगे लिखा है मैंने, कहां पे है ये वाला, कि यहां पर कह देगा कि अनुपातों की तुलना करके निम्न समीकरण को निरूपित किया गया, ये समीकरण दे दिए जाएंगे, फिर कह देगा बताओ ये बिंदु प्रतिच्छेद करते हैं या समांतर है या संपाती है, ये आपसे पूछ देगा। तो उस कंडीशन में हमें कौन सी कंडीशन लगानी, उसके लिए नीचे हमने ये कंडीशंस लिखी है। कौन सी कंडीशन, ये कंडीशंस हमने लिखी है जो नीचे लिखी है, जिसके अनुसार तुम बता पाओगे कि कब रेखाएं समांतर हैं, कब रेखाएं संपाती हैं और कब रेखाएं प्रतिच्छेदी हैं। तो उसके लिए मैंने बताया था गुणांकों का अनुपात। ये देखो गुणांकों के अनुपात की बात आ गई, इन्हीं के गुणांकों के अनुपात में ही संबंध होता है, जिस संबंध के माध्यम से हम बता सकते हैं कि ये रेखाएं प्रतिच्छेदी हैं, कि ये रेखाएं संपाती हैं, कि ये दो रेखाएं समांतर हैं। अब ये दो रेखाओं के हमने क्या लिखे, व्यापक समीकरण लिख लिए। व्यापक समीकरण तुम्हें पता ही है कि a one x plus b one y plus c one equal to zero, ये पहली रेखा है, ये दूसरी रेखा है। अगर ये दोनों रेखाएं प्रतिच्छेद करेंगी तो a1 बटे ए टू का जो अनुपात होगा वो b1 बटे बी टू के अनुपात के बराबर नहीं होगा। अगर ये रेखाएं संपाती होंगी तो पहले समीकरण और दूसरे समीकरण से जब हम a1 b2, a1 b1 c1 और दूसरे समीकरण से a2 b2 c2 निकाल लेंगे, तो जब इनका अनुपात ज्ञात करेंगे a1 बटे ए टू, बी वन बटे बी टू, सी वन बटे सी टू, तो वो तीनों बराबर आ गए, तो वो रेखाएं संपाती होंगी। अगर ये रेखाएं तीनों का अनुपात ए वन बटे A two, B one upon B two तो बराबर है, किंतु C one upon C two के बराबर नहीं है, अतः हम कह देंगे कि रेखाएं जो हैं वो कैसी हैं, समांतर है। बस यही एक कंडीशन है हमारे पास। इसमें एक चीज और याद रखनी है कि अगर वो रेखाएं प्रतिच्छेदी हैं तो जो हमें हल मिलते हैं वो कैसे होते हैं, संगत हल मिलते हैं, मतलब कुछ ना कुछ हल मिलता है, क्योंकि एक हल मिल रहा है कोई बात नहीं, तो उसे संगत हल बोलते हैं। यहां पर भी हमें अनंत हल मिल रहे हैं, मतलब कि हल तो मिल ही रहा है ना, हल मतलब समझ रहे हैं कि सोल्यूशन तो मिल ही रहा है, हल मतलब क्या है कि कुछ एक्स वाई के मान तो मिल ही रहे हैं, अगर हल मिल रहा है तो सिंपल हम कह देते हैं कि संगत है। तो संपाती और प्रतिच्छेदी में जो हल होते हैं वो कैसे होते हैं सर, संगत हल होते हैं, जबकि समांतर में जो हल मिलता है उसे हम असंगत हल बोलते हैं। कैसा बोलते हैं? असंगत हल। क्यों? क्योंकि इसमें कोई हल ही नहीं मिलता है। सर हमें पता है ये समांतर रेखाएं कभी काटेंगे ही नहीं, एक दूसरे को मिलेंगे ही नहीं, तो सिंपल हल जो मिलते हैं वो कैसे होते हैं? असंगत हल होते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट टेबल है, इससे आधे क्वेश्चन अपने सॉल्व होंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है। इसी टेबल में मैंने सब कुछ लिख लिया है, तो ये टेबल एकदम दिमाग में डाल लो कि कैसे क्या है, सारी चीजें आपको सामने लिखी हैं, सारी चीजें मैंने आपको क्लियर कर दी हैं कि आपको पता है कि प्रतिच्छेदी करने वाली रेखा हो सकती है या वो संपाती हो सकती है या समांतर, तीन ही प्रकार की रेखाएं दुनिया में एग्जिस्ट करती हैं। आप देख सकते हो अभी तक जितनी पढ़ाई की है उसके अनुसार आप देख सकते हो कि प्रतिच्छेद होगा तो केवल एक हल मिलेगा, समांतर होगा तो कोई हल नहीं मिलेगा, संपाती में तो अनेक हल मिल जाएंगे। और इनके रेशियो का जो गुणांक, मतलब इनके गुणांकों का जो अनुपात है वो आपको दिमाग में याद रखना है, बस उसी से क्वेश्चन हल होंगे। अब इस पे कैसे क्वेश्चन बनते हैं उनकी बात करते हैं, थोड़ी चर्चा करते हैं, ठीक है। यहां तक किसी को डाउट तो नहीं, कोई समस्या तो नहीं आता, कोई बता देना, किसी को कोई समस्या तो नहीं लग रही, सबको सारी चीजें क्लियर है ना, मजा आ रहा है ना, कोई फील हो रहा है ना सारी चीजें? चलिए फिर चलते हैं क्वेश्चन की तरफ, ठीक है। पानी आप लोग भी भाई पीते रहिएगा। <laughs> अब चलते हैं आगे। ये क्वेश्चन जैसे दिया गया, मैंने दो समीकरण लिए, मतलब कि एक समीकरण युग्म लिया, या फिर ये बोलो एक समीकरण युग्म लिया, युग्म मतलब हो गया दो समीकरण, या आप बोल दो दो समीकरण हमने लिए। अब इस समीकरण में आपको मान लो मैं क्वेश्चन फ्रेम करता हूं इसी से, मैं फॉर एग्जांपल एक क्वेश्चन बना रहा हूं, इस टेबल का यूज करना बता रहा हूं कि कैसे यूज होगी ये टेबल। मान लो दो समीकरण आपको दे दिए गए, क्वेश्चन देगा ये, और हो सकता है ये क्वेश्चन एक या दो नंबर में बनेगा, इस प्रकार का क्वेश्चन कि सीधे दो समीकरण दे देगा और कहेगा कि आपसे बताओ ये दो रेखाएं जो आपने ली हैं ये प्रतिच्छेदी हैं या संपाती हैं या समांतर है, बताओ। हो सकता है वो ऑप्शन में अगर दे दे तो चार ऑप्शन बनाएगा, ये दो सरल रेखाएं दे देगा, पहला लिखेगा ऑप्शन रेखाएं प्रतिच्छेदी हैं, दूसरा ऑप्शन लिखेगा रेखाएं संपाती हैं, तीसरा ऑप्शन लिखेगा रेखाएं समांतर है, चौथा लिख देगा इनमें से कोई नहीं। आपको बताना है कि कौन सा है। तो आप कैसे बताओगे कि रेखाएं प्रतिच्छेदी हैं या समांतर हैं या संपाती हैं? क्या ग्राफ बनाओगे? क्योंकि ग्राफ बना के भी बताया जा सकता है कि सर हम दोनों के ग्राफ बनाएं और हम ऐसे देखें, अगर इस प्रकार का ग्राफ आ गया तो प्रतिच्छेदी हो जाएंगी, अगर सर इस तरफ का ग्राफ आया तो बोल देंगे समांतर हो जाएंगी, अगर सर इसी तरह का ग्राफ आ गया एक के ऊपर एक वाला तो संपाती हो जाएंगी। इतना टाइम थोड़ा एक नंबर के क्वेश्चन में इतना टाइम देंगे, नहीं भाई इतना टाइम सर नहीं है मेरे पास। तो हम क्या करेंगे, हम लगाएंगे गुणांकों का अनुपात जो ये हमने नीचे लिख रखा है। अगर इनके गुणांकों का अनुपात निकाल लेंगे तो अगर इस प्रकार का अनुपात आया तो प्रतिच्छेदी है, इस प्रकार का अनुपात आया संपाती है, इस तरह का अनुपात आया समांतर है, तुरंत बता सकते हैं, एक मिनट नहीं लगेगा। तो बस गुणांकों के निकालने हमें, तो समीकरणों से तुलना करके आराम से गुणांक निकाल सकते हैं। तो पहले वाले समीकरण की अगर बात करें, इसको लिखते हैं, पहला वाला समीकरण लिख रहे हैं टू एक्स plus three y minus का नाइन इक्वल टू ज़ीरो। ये पहला समीकरण है। दूसरा समीकरण है four x plus six y minus का अठारह इक्वल टू ज़ीरो। इसको दूसरा समीकरण दे दिया। पहले समीकरण से मान लो हम तुलना कर रहे हैं, ए वन की वैल्यू बता सकते हो ना पहले समीकरण से देख के, x के साथ जो गुणांक है दो, बी वन की वैल्यू क्या है सर, बी वन की वैल्यू जो है जो y के साथ गुणांक है तीन, सी वन की वैल्यू क्या है सर, जो हमारे पास ये लिखा है चिन्ह के साथ लेना, जैसे माइनस का नौ लिखा है, माइनस का नौ लेना, नौ ना लिख लेना, चिन्ह सहित लिया जाएगा, ठीक है, क्योंकि हम व्यापक रूप लिखते हैं तो यहाँ पर प्लस लगा के चलते हैं, अब यहाँ माइनस का लगा है तो चिन्ह सहित लेना पड़ेगा। ये फोर ए टू बराबर फोर, ऐसे ही बी टू बराबर सर बी टू बराबर छह और सी टू बराबर माइनस का अठारह। अब निकालते हैं इनके अनुपात, मान लो ए वन बटे ए टू निकालो सर, ए वन बटे ए टू निकालेंगे तो दो बटे चार, मतलब कि आ गया एक बटे दो, ठीक। ऐसे ही बी वन बटे बी टू निकालो तो सर बी वन बटे बी टू क्या हो जाएगा, तीन बटे छह, ये भी आ जाएगा एक बटे दो, तीन एकम तीन, तीन दूना छह। सी वन बटे सी टू निकालो सर, सी वन बटे सी टू निकालेंगे तो आ जाएगा माइनस का नौ बटे माइनस का अठारह, तो ये भी आ गया एक बटे दो, क्योंकि माइनस माइनस हो जाएगा प्लस नौ दूना अठारह। तो यहाँ से हमें ये दिख रहा है कि ए वन बटे ए टू बराबर है बी वन बटे बी टू बराबर है सी वन बटे सी टू के। ये स्थिति आ गई इनके गुणांकों के बीच। कौन सी सी स्थिति आ गई? अगर ये स्थिति आ गई डायरेक्टली सर हम बोल देंगे कि रेखाएँ कैसी हैं सर, रेखाएँ संपाती हैं। सर हमें पता है कि जब ये तीनों इक्वल होती हैं तो रेखाएँ हमारे पास कैसी हो जाती हैं, संपाती हो जाती हैं। ए वन बटे ए टू, बी वन बटे बी टू, सी वन बटे सी टू, तो संपाती हो जाती है। इसमें एक क्वेश्चन और बन सकता है, उसने ये लिखा, इसके अलावा ये ना लेके ऑप्शन उसने ये दे दिए। सेकेंड ऑप्शन, मैं दोनों टाइप के क्वेश्चन फ्रेम कर रहा हूं कि बताओ ये रेखाओं के हल संगत हैं, हल क्या है, संगत है या असंगत है, या लिख देगा तीसरा ऑप्शन कोई बना देगा, इनमें से कोई नहीं, या बोल देगा अद्वितीय है, या कुछ भी बना के दो ऑप्शन और बना देगा और आपसे पूछ देगा बताओ कि ये रेखाएँ कैसी हैं, ये रेखाएँ संगत हैं या रेखाओं का हल संगत है या असंगत है या अद्वितीय है या इनमें से कोई नहीं है, ऐसा कुछ बना देगा। तो आपको कैसा दिख रहा है सर, संपाती है तथा रेखाओं का हल क्या है, संगत है, क्योंकि कुछ ना कुछ तो हल आता ही है संपाती में, पता है कि अनेक हल आते हैं तो भी हम कहते हैं संपाती, क्योंकि इस रेखा के अनेक हल होंगे। संपाती में अनंत हल होते हैं, अपरिमित रूप से हल होते हैं। अपरिमित मतलब कि जिसे गिना नहीं जा सकता, काउंट ही नहीं किया जा सकता, अनेक। तो इस वजह से संगत हल आप बोल सकते हो और संपाती रेखाएँ हो जाती है। तो एक ही क्वेश्चन से, एक ही एग्जाम्पल से दो डिफरेंट डिफरेंट टाइप के क्वेश्चन बन सकते हैं जो आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, पक्का आएगा ही। या तो ये एक प्रकार का क्वेश्चन दिखा मिल जाएगा या ये मिल जाएगा और दो समीकरण मिल जाएँगे और आराम से आप कर सकते हो। बस इस टेबल के माध्यम से ये टेबल आपको याद रखनी है कि टेबल क्या कर रही है। क्लियर है? चले आगे।
ये बात हो गई इस टेबल के बारे में। आप थोड़ा ग्राफ बनाना भी सीख लेते हैं, जो हमारे पास बेसिकली तीन विधियां हैं। वो तो दो समीकरण युग्म में से सिर्फ डायरेक्टली जो हमने देखा कि डायरेक्ट जो बन सकता है क्वेश्चन वो हमने देखा। अब इन तीन विधियों पर जो क्वेश्चन बनते हैं उनकी बात कर लेते हैं जो ग्राफ की मदद से सॉल्व होंगे। तो ग्राफी विधि पहले सीखते हैं कि ग्राफी विधि कैसे करनी है। उसके लिए मैंने एक क्वेश्चन लिया है, इसका ग्राफ पहले बनाना है। तो मैंने पहले ग्राफ बनाना सिखाता हूं। उदाहरण का क्वेश्चन है और इससे आपका ग्राफ बनाने का बेसिक परिचय भी हो जाएगा कि कैसे ग्राफ बनाए जाते हैं। जिसको ग्राफ बनाना नहीं आता इस क्वेश्चन को ध्यान से देखो, एक ही बार में सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी कि कैसे आपको ग्राफ बनाना है जब आपको ग्राफ बनाने को आएगा क्वेश्चन कि ज्यामिति रूप में लिखिए, ग्राफी रूप में लिखिए, तो उसका मतलब वही है कि एक्स वाई तल पर उनको लिखिए, उन रेखाओं को निरूपित करिए, बस यही है। तो उसी को बनाना सीख रहे हैं। कह रहा है कि दो रेल पटरियां हैं, समीकरण ये और ये द्वारा निरूपित है, इस स्थिति को ज्यामिति रूप में व्यक्त करिए। तो ज्यामिति रूप में हमें व्यक्त करना है, दो समीकरण हमें दिए गए, तो एक एक समीकरण का पहले इस समीकरण का ग्राफ बनाएंगे, फिर इस समीकरण का ग्राफ बनाएंगे, फिर हम उसको ज्यामिति रूप में निरूपित करेंगे इस एक्स वाई तल पर। देखते हैं कैसे करना है, सभी लोग ध्यान से देखेंगे। पहली इक्वेशन हम ले रहे हैं, पहला समीकरण X Y X plus two Y minus four equal to zero, ये पहला समीकरण हमने लिया। ठीक, इस पहले समीकरण की पहले बात करते हैं, ध्यान से देखना है कि क्या स्टेप फॉलो करना है। हर क्वेश्चन में यही स्टेप फॉलो करना है, कुछ नया नहीं करना है। आप क्या करना है इस क्वेश्चन में, हमें यहां पर x और y के कुछ बिंदुओं के मान, मतलब कुछ मान निकालने पड़ेंगे x y के। इस समीकरण के अनंत मान होंगे, ये बात याद रखना है, कोई भी समीकरण होता है उसके अनंत मान होते हैं। तो इसके हम क्या करते हैं, इससे अगर हम दो पॉइंट निकाल लें, एक्स वाई एक पॉइंट निकाल लें, एक एक्स वाई दूसरा पॉइंट निकाल लें, अगर दो पॉइंट मिल जाए, सिंपल सी बात ये है, अगर आपको दो पॉइंट मिल गए, एक ये पॉइंट मिल गया एक ये, तो इससे आप एक रेखा खींच सकते हो, इन दोनों को मिला दोगे एक रेखा खींच जाएगी, उसी को हमें निरूपित करना है। तो बेसिकली सबसे नॉर्मल चीज हमें दो पॉइंट चाहिए। तो कैसे दो पॉइंट सर निकाले जाते हैं, पहली स्टेप क्या करनी है, हम यहाँ पर कुछ x का मान रखेंगे अपनी तरफ से और y का मान मिल जाएगा जैसे हम x का मान रखेंगे। X का मान जब कुछ रख दोगे तो y का कोई का मान मिल जाएगा। तो सर क्या करेंगे, x का मान कहां से रखेंगे, वो हम अपने मन से रखनी, कोई भी संख्या रख सकते हो, जो भी आपके दिमाग में आ रही हो सारे में से कोई भी रख सकते हो। कोई पूछेगा सर दो रख सकते हैं, आठ रख सकते हैं, माइनस दो रख सकते हैं, माइनस दस रखते हैं, माइनस पचास रख सकते हैं, सारी संख्या, सारी वास्तविक संख्याएं आपके जो दिमाग में आ रही सारी आप रख सकते हो। बस हमें उस हिसाब से रखना होता है कि हमारी कैलकुलेशन जो हो वो सिंपल हो। हम रखने को तो दो लाख रख लें, फिर हमें कैलकुलेशन भी तो करनी है, करना तो सब हम ही को है। तो इस वजह से क्या करनी है, ऐसे मान रखो जिससे कैलकुलेशन इजी रहे। तो हमारा फेवरेट क्या है कि हम सबसे पहले रखते हैं x बराबर जीरो।
X बराबर ज़ीरो पर। इससे फ़ायदा क्या है कि x बराबर ज़ीरो से कैलकुलेशन इजी हो जाएगी, x बराबर जैसे ही ज़ीरो रखेंगे y का कुछ मान निकल आएगा। तो पहले रखना है x बराबर ज़ीरो। ये कहां से आया x बराबर ज़ीरो, ये नहीं सोचना क्योंकि ये खुद से रखा है, आप खुद से कोई भी संख्या रख सकते हो। तो x बराबर ज़ीरो रखा तो zero plus two y minus four equal to zero, तो टू वाई बराबर फोर, वाई बराबर टू, ये हमारे पास y का मान मिल गया। इससे x और y हमारे पास एक बिंदु आ गया। क्या बिंदु आ गया? जीरो कॉमा टू। आप निर्देशांक रखना जानते हो ना, x कॉमा वाई के रूप में लिखते हैं तो x क्या है जीरो, y क्या है टू, उसी को तो ग्राफ पे दिखाना है। X y तल पे कैसे दिखाओगे जब निर्देशांक होगा उस बिंदु के निर्देशांक। तो इससे हम क्या कर रहे हैं, एक निर्देशांक ही ज्ञात कर रहे हैं इस इक्वेशन से। ये जीरो कॉमा टू, यहां से आ गया जीरो, यहां से आ गया टू, तो ये जीरो कॉमा टू हो गया। ठीक, ऐसे क्या करोगे, एक बार y बराबर जीरो रख दो, y बराबर जीरो पर x बराबर एक बार जीरो रखा, एक बार y की जगह रख दो तो x का कुछ मान आ जाएगा और y का जीरो मिल जाएगा, तो दो पॉइंट ऐसे हमें प्राप्त हो जाएंगे। एक बार x बराबर जीरो, एक बार y बराबर जीरो, सेम इक्वेशन में। ऐसे ही करना है सारे क्वेश्चन में, कुछ अलग नहीं करना है। ये नहीं सोचना कि सर जीरो ही रखना है, नहीं, आप वन टू थ्री फोर कोई रखोगे आंसर सेम आएगा, समीकरण का जो रूप आएगा वो सेम आएगा, जो ज्यामितीय रूप आएगा वो सेम आएगा। ठीक है, रखते हैं जीरो, y बराबर यहां पर जीरो रखेंगे तो x की वैल्यू क्या है, x की वैल्यू तो x रहेगी। अब जीरो ना रख देना क्योंकि y बराबर जीरो पर ज्ञात कर रहा है, x का मान निकलेगा। तो x प्लस टू, y की जगह हमने जीरो रख दिया, minus four equal to zero, तो x बराबर क्या आ जाएगा, ये तो जीरो हो जाएगा, x plus zero equal to four, तो x बराबर क्या आ जाएगा फोर। तो इससे एक दूसरा निर्देशांक मिल गया, क्या मिल गया, x कॉमा वाई, मतलब कि फोर कॉमा जीरो, एक दूसरा निर्देशांक क्या मिल गया, फोर कॉमा जीरो। सेम ऐसा दूसरा समीकरण ले लेते हैं, वहां से दो निर्देशांक निकाल लेते हैं, इनको ग्राफ पर फिर दिखा लेंगे। दूसरा समीकरण क्या लिखा है, टू एक्स प्लस का फोर वाई माइनस का बारह इक्वल टू जीरो। वैसे एक समीकरण का आपने ग्राफ बनाया होगा, ऐसे वाले का तो बनाया होगा जब एक चर में रैखिक समीकरण पढ़ा था, एक समीकरण दिया जाता था, अरे दो चर में रैखिक समीकरण था, एक समीकरण दिया जाता है, एक्स और वाई के मान रख के निकाल लेते थे मान, वैसे ही हमने निकाला है। जो सेम प्रोसेस यहां किया वही सेम प्रोसेस यहां कर लेंगे। x बराबर जीरो पर रखते हैं जीरो, यहां पे जीरो रखेंगे तो दो गुणे zero plus four y minus का बारह इक्वल टू जीरो, ये तो हो जाएगा जीरो प्लस फोर वाई, बारह को उस साइड ले जाते हैं तो y इक्वल टू क्या आ जाएगा, ये तो जीरो ही हो गया, बारह बटे चार मतलब कि चार तिया बारह, मतलब कि बिंदु के निर्देशांक क्या आ जाएंगे सर जीरो कॉमा तीन। ऐसे y बराबर जीरो रख लेते हैं, y बराबर जीरो पर सर y बराबर जब जीरो पर रखेंगे तो y की वैल्यू जीरो होगी, तो two x plus four, y की जगह जीरो रखा माइनस का बारह इक्वल टू जीरो, तो two x plus zero equal to बारह, तो यहां से टू एक्स बराबर क्या हो गया बारह, एक्स बराबर क्या आ गया छह, दो छंग बारह, तो x की वैल्यू आ गई छह।
X की वैल्यू छह, y की जीरो, तो कैसे रखते हैं, x कॉमा वाई, तो छह कॉमा जीरो, ये ना लिखना जीरो कॉमा छह लिख दो, x निर्देशांक पहले y बाद में, तो छह कॉमा जीरो। हमेशा निर्देशांक कैसे लिखा जाता है, x कॉमा वाई के रूप में, पहले x तल में फिर y तल में। तो ये हमने चार बिंदु निकाले, इस रेखा के लिए दो बिंदु अलग, इस रेखा के लिए दो बिंदु अलग। अब इनकी रेखा को हम क्या करते हैं, निरूपित करते हैं तल पर। यहां पर देखो ध्यान से, अब पहले हम पहली वाली रेखा की बात करते हैं, क्या रखना है, जीरो कॉमा दो, तो यक्स अक्ष पे जीरो वाई पे दो, समझ रहे हो ना कैसे कैसे चलना है, एक्स वाई तल पे कैसे लिखना है, एक्स पे जीरो वाई पे दो, तो एक्स पे तो जीरो है वाई पे दो चले गई ये, तो यहां पर आ गए, ठीक। ये क्या सा बिंदु आ गया, ये सर आ गया जीरो कॉमा दो, ठीक। आगे आ जाओ, चार कामा जीरो, सर एक्स पे चार वाई पे जीरो, तो यहां पे आ गए, ये कौन सा बिंदु आ गया सर, चार कॉमा जीरो। दोनों को मिला दो, दोनों को मिला देते हैं भाई, अब हाथ से मिला रहे हैं तो थोड़ा टेढ़ी लाइन होगी यार, ज्यादा ही टेढ़ी है, चलो कोई ना भाई, ज्यादा ही टेढ़ी है ये तो, चलो कोई ना, जैसी है आप स्केल से मिलाना सब लोग, ठीक है। जब आप लोग मिलाओगे तो कैसे मिलाओगे, स्केल से। आप लोग स्केल से मिलाओगे तो आपकी एकदम सीधी लाइन आ जाएगी। ये हमने एक रेखा बना दी, जब आप स्केल से भाई पट, मिलाओगे पटरी रख के तो एकदम सीधी रेखा मिल जाएगी। टू कॉमा जीरो और फोर कॉमा जीरो से पहली रेखा हमने ये बना ली, पहली वाली रेखा बन गई। अब दूसरी रेखा बनाते हैं, दूसरी रेखा के दूसरी रेखा के निर्देशांक रखते हैं, कहां पर है दूसरी रेखा सर, इसके निर्देशांक क्या है सर, जीरो कॉमा थ्री है और सिक्स कॉमा जीरो। पहले जीरो कॉमा थ्री रखते हैं, एक्स पे जीरो वाई पे थ्री, ये आ गई, ठीक, एक्स पे जीरो वाई पे थ्री। इसके निर्देशांक थोड़ा नीचे लिख देते हैं, इसके निर्देशांक जीरो कॉमा दो यहां लिख देते हैं, जीरो कॉमा दो, ठीक, इसके भी नीचे लिख देते हैं फोर कॉमा जीरो, ठीक। अब उसके निर्देशांक हमें क्या मिले सर, ये हमें मिल गए यहां पर जीरो कॉमा थ्री पहले के निर्देशांक। दूसरे के क्या है, दूसरे के सर है सिक्स कॉमा जीरो, तो सिक्स कॉमा जीरो यहां पे ये हो गया सिक्स कॉमा जीरो, इसको मिला दो ऐसे बन जाएगी, नीचे वाली भाई नहीं है। ये आ गए भाई ग्राफी निरूपण हो गया, हो गया ग्राफी निरूपण। ये थोड़ा सा टेढ़ी लग रही है, आप खुद से सोचो क्वेश्चन में क्या लिखा है, रेल की पटरियों की बात हो रही है, और रेल की पटरियां कैसी होती हैं सबने देखी है, समांतर होती हैं, और हमें दिख रहा है कि ये दोनों रेखाएं रेल की पटरियों की तरह समांतर ही चल रही हैं। आप स्केल से मिलाओगे एकदम समांतर रेखाएं प्राप्त होंगी, हाथ से मिला इसलिए लग रहा है, बाकी आपको दिख रहा होगा कि रेखाएं समांतर है। थोड़ा रेल की पटरियां ट्रेन थोड़ा नाच रही है लेकिन चल रही है तो है, लेकिन रेल की पटरी कैसी समांतर है, तो समांतर रेखा में यहाँ पे दो प्राप्त हो गई।
तो ग्राफी निरूपण बस यही है और कुछ नहीं। ग्राफी निरूपण क्या है ये, इसमें क्वेश्चन और क्या बन सकता है, इसमें क्वेश्चन आगे क्या लिखता कि बताओ, आगे लिख देता कि बताओ रेखाएं समांतर हैं या प्रतिच्छेदी हैं या संपाती हैं। तो क्या देख के नहीं बता सकते थे कि सर रेखाएं हमेशा समांतर रहेंगी? जब स्केल से बनाओगे एकदम सीधी रेखाएं तुम्हें दिख रही होंगी। सब लोग बनाते रहो साथ में ग्राफ पे, ठीक है। आप पेंसिल लो, एक स्केल खींचो, एक्स वाई तल बना लो, पॉइंट रख लो, एक दो दो तीन चार पांच, बराबर दूरी पे रख लो, ऊपर प्लस के, ऊपर नीचे, इधर प्लस के, इधर माइनस के, इधर माइनस के, रखो खुद से, खुद से ग्राफ पेपर कॉपी पे बना लो, ऐसे ही हाथ से रख के, ये डब्बे नहीं बनाना है, कोई दिक्कत नहीं। और फिर उसके बाद आप पॉइंट रखो और आराम से मिला लो, कोई दिक्कत की बात नहीं। तो इससे ग्राफ की प्रैक्टिस होती रहेगी। हो सकता है एग्जाम में आपको ग्राफ पेपर मिले, नहीं भी मिले तो आप आराम से बना सकते हो, एक्स वाई तल खींच के एक दो बार बनाओगे प्रैक्टिस हो जाएगी, ठीक है। तो आप बता सकते थे कि रेखाएं संपाती हैं या समांतर हैं या प्रतिच्छेदी हैं। इसी में पूछ देता कि आप बताओ कि इस निकाय का जो हल आएगा वो संगत होगा या असंगत होगा, वो क्या होगा, तो आप बता सकते थे कि रेखाएं समांतर हैं, कोई हल नहीं मिलेगा, अतः रेखाओं का जो हल आएगा, इन रेखाओं के जो हल मिलेगा सरल रेखाओं का, वो कैसा मिलेगा, असंगत मिलेगा। निकाय का हल क्या आएगा, असंगत आएगा, क्योंकि कोई हल नहीं प्राप्त होगा, क्योंकि समांतर रेखाएं, सीधी सी बात यह। तो पहला क्वेश्चन ग्राफी विधि पे इसी प्रकार का मिलेगा और बेसिक परिचय है ये ग्राफ का, ठीक है। क्लियर है सभी को इतनी बात? चलें आगे। ये हो गया पहला क्वेश्चन। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे, और किस टाइप का क्वेश्चन बनता है। अगला क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ग्राफी विधि का बहुत बढ़िया क्वेश्चन, बहुत बढ़िया एग्जांपल है ये, इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट मार्क कर लेना इसको। चौथे नंबर का क्वेश्चन है, मैंने उसका एक पार्ट लिया और भी दो तीन पार्ट दिए गए, ये सबसे अच्छा वाला पार्ट लिया जो सबसे अच्छा है, ये कर लिया, बाकी अपने आप कर लोगे। कह रहा है कि निम्न समस्याओं में रैखिक समीकरणों के युग्म बनाइए और उनके ग्राफी विधि से हल ज्ञात कीजिए। इसमें हमें समीकरण का भी निर्माण करना है, फिर उसके बाद उसको ग्राफी विधि से हल करना है। ग्राफ तो जैसे आपको बताया था वैसे ही बनेगा, पहले हमें यह करना है कि इसके समीकरण बनाना है। यहां पर समीकरण हमें दिए गए थे, ये और ये दे दिया गया था, अब समीकरण नहीं दिए गए, एक लैंग्वेज दी गई है, एक हमारे परिभाषा टाइप की दे दी गई, क्वेश्चन की हमें लैंग्वेज फॉर्म में दिया गया, भाषा रूप में, और इस भाषा को पढ़कर हमें क्या बनाना है, हमें एक इक्वेशन बनानी है। बनाते क्या कह रहा है, दिक्कत है कोई, खूब बनाए इक्वेशन बनाते हैं। कह रहा है कक्षा 10 के 10 विद्यार्थियों ने एक गणित की पहली प्रतियोगिता में भाग लिया। यदि लड़कियों की संख्या लड़कों की संख्या से 4 अधिक हो तो प्रतियोगिता में भाग लिए लड़कों और लड़कियों की संख्या हमें ज्ञात करनी है, ठीक, लड़के और लड़कियों की संख्या ज्ञात करनी। पहले मान लेते हैं कि लड़के और लड़कियां एक्स और वाई हैं। क्यों सर एक्स वाई क्यों है, कैसे आपको पता है एक्स वाई? क्योंकि दो ही लोग हैं यहाँ पर, एक लड़के हैं एक लड़कियां हैं, तो दो लोग हैं तो दो अननोन है, दोनों की संख्या हमें नहीं पता, ना लड़कों की पता है ना लड़कियों की, तो दोनों को अलग अलग हम मान लेते हैं, चर मान लेते हैं कि ये लड़कों की संख्या एक्स है, लड़कियों की वाई है। क्या सर कुछ और नहीं मान सकते? मान सकते हो, कोई भी चर मान सकते हो, कह दो यू है वी है, वो भी एक समीकरण बनाएंगी। आप क्या सर वाई एक्स नहीं मान सकते कि लड़कियां हमारे पास एक्स हैं लड़के वाई हैं, मान सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, उसके अकॉर्डिंग हमारे पास समीकरण बन जाएगा।
जो चाहो वो मान सकते हो, लेकिन इसी रूप में मानना है, जो स्टैंडर्ड फॉर्म है उसी रूप में मानना है। बस जैसे मैं मान रहा हूं आप देखते हुए चलो, आपसे भी इक्वेशन फ्रेम होती जाएगी। क्या कह रहा है कि कक्षा 10 के 10 विद्यार्थियों में लड़के और लड़कियां हैं, तो मान लेते हैं कि माना, यहां पर लिखते हैं माना लड़कों की संख्या x है तथा लड़कियों की संख्या y है, तथा लड़कियों की संख्या y है। ये हमने मान लिया भाई, कोई दिक्कत नहीं। आगे क्या कह रहा है, अब इसे अब समीकरण का निर्माण कर रहा है। अभी तुमने माना है केवल लड़कों की संख्या और लड़कियों की संख्या। कह रहा है यदि लड़कों की संख्या, ये लड़कों की संख्या, तो लड़कों की संख्या क्या है, यक्स, ठीक, लड़कों की संख्या, लड़कियों की संख्या, लड़कियों की संख्या क्या है, वाई। अगर लड़कों की संख्या लड़कियों की संख्या से चार अधिक है, यदि लड़कों की संख्या लड़कियों की संख्या से चार अधिक है, किसकी अधिक है, लड़कियों की संख्या से चार अधिक, तो लड़कियों की संख्या से चार अधिक है लड़कों की संख्या। बस ऐसे ही समीकरण बनाना है। लैंग्वेज वाले जब भी क्वेश्चन आएंगे, समीकरण वाले जब भी क्वेश्चन आएंगे, लैंग्वेज को एक बार नहीं, दो बार नहीं, तीन बार ध्यान से पढ़ो। कह रहा है लड़कों की संख्या हमने माना है एक्स, लड़कियों की संख्या वाई से चार अधिक है, लड़कियों की संख्या से चार अधिक है लड़कों की संख्या, वो हमने लिख दिया एक्स बराबर वाई प्लस फोर। ये बन गया हमारा पहला समीकरण। बस ऐसे ही बनाना है। आ जाओ दूसरे समीकरण पे, इसको हटा देते हैं। दूसरा समीकरण कैसे बनेगा, दूसरा समीकरण कहां दिया गया है, दूसरा समीकरण हमें पहली ही लाइन में दिया है। देखो कह रहा है कक्षा 10 के, ये रोमन भाषा में 10 लिखा है, तो कक्षा 10 के 10 विद्यार्थियों में एक गणित की पहली में प्रतियोगिता में भाग लिया। टोटल विद्यार्थी कितने हैं, 10। विद्यार्थी हैं कौन, ये लड़के और लड़कियां मिलकर तो ये विद्यार्थी बन रहे हैं। तो विद्यार्थी हैं कितने टोटल, 10। विद्यार्थी क्या है, यक्स, लड़के मतलब कि लड़कियां क्या है, वाई, दोनों का योग कितना है, 10 के बराबर। ये समीकरण 2 बन गया। अब समीकरण 1 2 बन गए तो उसके बाद तो आप उसके राजा हो, आराम से कर लोगे, उसके तो आप किंग हो, आराम से क्वेश्चन निकाल लोगे जो अभी हमने किया। एक समीकरण ये है, एक समीकरण ये है, इन दोनों समीकरणों के योग से आप ये ग्राफ नहीं बना सकते जो अभी पीछे किया। बस करते एक बार फिर से बनाते हैं और थोड़ा प्रैक्टिस हो जाएगी। लेते हैं एक एक समीकरण के लेके चलते हैं। मान लो हमने पहला समीकरण लिया, ठीक, इधर लिखते हैं, भगवा से करते हैं। कह रहा है x बराबर y प्लस फोर, पहला समीकरण है, ठीक, ये पहला समीकरण हमने उठाया। पहले से हम निर्देशांक निकालने, ध्यान से देखोगे कैसे करना है, वही काम करते हैं जो अभी पीछे किया था। क्यों हम बार बार नया करें, कर सकते हो कि x बराबर दो रख लो, पांच रख लो, जीरो रखते हैं, बहुत आराम से इक्वेशन बन जाती है। दो पॉइंट निकालने, पहले हम लिखते हैं x बराबर जीरो पर, क्या y बराबर जीरो नहीं लिख सकते? लिख सकते हो, परेशान नहीं होना। X बराबर जीरो पर, अगर x बराबर यहां जीरो रख देंगे तो y प्लस फोर सर y की वैल्यू आ जाएगी माइनस फोर, यही तो आएगी, y की वैल्यू माइनस फोर इधर से निकल आएगी। अच्छा y बराबर जीरो रखते हैं सर, अगर y बराबर जीरो रखते हैं तो y बराबर जीरो रखेंगे तो x इक्वल टू y की जगह हमने क्या रखा, जीरो प्लस फोर, ठीक, तो x बराबर क्या आ गया, फोर। यहां से हमें क्या मिल गया, x और y के दोनों के मान मिल गए, ठीक, क्या मिल गया, एक पॉइंट हमें मिल गया। यहां से हमें पॉइंट कितना मिल गया, ये सर हमने जीरो रखा तो चार मिला, तो यहां से पॉइंट मिल गया, लिख देते हैं, इसका पॉइंट अलग लिख देते हैं, यहां पर लिखते हैं, ये पॉइंट हमें मिल गया जीरो कॉमा माइनस चार। यहां पर क्या मिल गया, y बराबर जीरो रखा था, x की वैल्यू चार थी, y की जीरो, तो चार कॉमा जीरो, क्योंकि x कॉमा y के रूप में लिखते तो x कॉमा y, तो x की वैल्यू क्या है सर, x की वैल्यू जीरो रखी तो x कॉमा y, तो जीरो कॉमा चार, x कॉमा जीरो तो x की वैल्यू चार, y की जीरो तो चार कॉमा जीरो, ठीक, ये पॉइंट हमें यहां पर मिल गया। ऐसे ही इधर निकाल लेते हैं, इधर करते हैं दूसरा। अब हमारा दूसरा समीकरण क्या है, ये वाला समीकरण x plus y equal to ten, ये हमें समीकरण दिया गया दूसरा। दूसरे समीकरण से हम निकालते हैं, x बराबर जीरो रखते हैं, वही सेम वैसे ही x बराबर जीरो पर, ठीक, तो x बराबर जीरो जब यहां पर हम रखेंगे तो plus y equal to ten, मतलब y बराबर हमें क्या मिल जाएगा, दस, y बराबर दस मिल जाएगा। अगर हम y बराबर जीरो रखते हैं तो x plus zero equal to ten, तो यहां से सर मिल जाएगा x बराबर टेन। तो हमें दो पॉइंट कौन से मिल गए सर, दो पॉइंट यहां पर, पहला पॉइंट जीरो कॉमा दस, पहला पॉइंट मिल गया सर जीरो कॉमा दस, दूसरा कौन सा मिल गया दस कॉमा जीरो, दस कॉमा जीरो, एक मिल गया जीरो कॉमा दस, एक मिल गया दस कॉमा जीरो। दोनों समीकरण हमें मिल जाएंगे, दोनों बिंदु हम इसको पहले निरूपित कर लेते हैं निर्देशांक तल पर, फिर इसको कर देते हैं, आराम से ग्राफ बना लेंगे। बनाते हैं जीरो कॉमा माइनस चार, तो रखते हैं पहले वाले के लिए जीरो कॉमा माइनस चार, जीरो कॉमा माइनस चार, भाई माइनस कहाँ है, नीचे ये आया जीरो कॉमा माइनस चार, ठीक। दूसरा हो चार कॉमा जीरो, एक्स पे चार वाई पे जीरो, तो एक्स पे चार वाई पे जीरो, ये आ गया चार कॉमा जीरो, इनको मिला देते हैं, ये आ जाएगा। ये कौन सा है, ये पॉइंट है सर जीरो कॉमा माइनस चार, ये कौन सा पॉइंट है चार कॉमा जीरो, ठीक। अगला आ जाओ, अगला पॉइंट हमें कौन मिलेगा, जीरो कॉमा दस और जीरो कॉमा दस और दस कॉमा ज़ीरो, ये वाला पॉइंट मिल जाएगा। तो यहीं से बना लेते हैं। ये वाला पॉइंट हम लोग का सही है, x equal to y plus four, यहाँ से हमने रखा था x बराबर ज़ीरो तो y प्लस फोर, तो y का मान आ गया था माइनस फोर, ठीक है। और y की वैल्यू जो हमने ज़ीरो रखी तो x बराबर चार आ गया था, ठीक है। तो ज़ीरो कॉमा हमारे माइनस चार आया था पहला पॉइंट, तो ज़ीरो कॉमा हमने माइनस चार लिख लिया, कहाँ पे है ये ज़ीरो, y पे माइनस चार, ठीक। और यहाँ से क्या मिला था चार कॉमा ज़ीरो, x पे हमारे पास है चार और y पे ज़ीरो, तो चार कॉमा ज़ीरो लिख लिया था, ठीक है। ऐसे यहाँ पर ज़ीरो कॉमा दस और दस कॉमा ज़ीरो, तो ज़ीरो कॉमा दस और दस कॉमा ज़ीरो कैसे मिलेगा सर, यहाँ से हो जाएगा ज़ीरो कॉमा दस, एक्स पे ज़ीरो वाई पे दस, ये वाला पॉइंट दूसरे पेन से लिखते हैं, ठीक। ये वाला पॉइंट कौन सा होगा दस कॉमा ज़ीरो, ये वाला पॉइंट, ठीक। इन दोनों को मिला देते हैं, बस इन दोनों को मिला दो। अब ये दोनों जहाँ पर प्रतिच्छेद करेंगी वो हमारे पास क्या हो जाएगी, एक प्रकार से यहाँ पर प्रतिच्छेद करेंगी करीब यहाँ पर अगर देखो इसी पॉइंट पे, तो हमें लगता है कि यहाँ पर जो बिंदु के निर्देशांक आते हैं वो तीन कॉमा सात आते हैं। सिंपल यहाँ पर कुछ इस पॉइंट पर करते हैं, जब आप पटरी से बनाओगे तो आपको एग्जैक्ट पॉइंट मिल जाएगा कि किस पॉइंट पे कर रहे हैं। तो तीन कॉमा सात आपको एग्जैक्ट पॉइंट मिल जाएँगे कि y पे, यहाँ पे x पे सात है और y पे हमारे पास तीन है, तो तीन कॉमा सात पे प्रतिच्छेद करेंगे तो ये तीन कॉमा सात क्या दर्शाएगा, x comma y, x comma y तो होता है, और x कॉमा वाई क्या है हमारे पास सर, x हमारे पास है लड़कों की संख्या और y हमारे पास है लड़कियों की संख्या। तो यहाँ से आप लिख दोगे, क्या लिख दोगे कि यहाँ से हो जाएगी x लड़कों की संख्या। ग्राफ को देख के आराम से लिखोगे, जब आप पेन से बनाओ, ए, वो, पटरी से बनाओगे तो आपको मिल जाएगा। लड़के कितने मिल जाएँगे सर, लड़के हमें तीन मिल जाएँगे, लड़के हमें सात हैं क्योंकि एक्स अक्ष पे सात है तो लड़के तो सात हैं, वाई हमें लड़कियाँ मिल जाएँगी, तो लड़कियाँ हमें कितनी मिल जाएँगी सर, लड़कियाँ आपको मिल जाएँगी तीन। तो एक्स हमें लड़के मिल जाएँगे सात और लड़कियाँ हमें कितनी मिल जाएँगी तीन। हमें लड़के और लड़कियों की संख्या ही बतानी है, तो ये सात और तीन लड़के और लड़कियों की संख्या हो जाएगी। आराम से आप ऐसे बता सकते हो, आप स्केल से बनाओगे तो वहीं पर कट करेगी। मैं हाथ से फ्री डायग्राम ऐसे हाथ से चल रहा है तो हाथ थोड़ा इधर उधर हो रहा है तो पॉइंट इधर हो रहा है, बाकी तीन कॉमा सात पे ही पॉइंट ये कट करेगा जब आप मिलाओगे पट्टी से, ठीक है, क्योंकि दिख भी रहा है यहाँ से थोड़ा उठ गया है, थोड़ा ऐसे आएगा तो नीचे से आ जाएगा, और ये वाली पॉइंट तो लगभग सही चल रहा है तो उसी हिसाब से आ जाएगा, ठीक है। तो ये हमारा हो जाएगा इस पार्ट का आंसर। पहले बस हमें क्या करना था, समीकरण का निर्माण करना था, बस समीकरण का निर्माण आपका सही है, ग्राफ अपने आप, और निर्माण करना आपको ऐसे ही है, बस लैंग्वेज पढ़ो और आराम से इक्वेशन लिखो, सिंपल सिंपल निर्माण करने को आएँगे, आराम से आप निर्माण कर सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो ये हो गया इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। इस टाइप के क्वेश्चन लॉन्ग में बनते हैं अच्छे अच्छे, मतलब तीन नंबर में क्वेश्चन ये आराम से बनेगा, तीन से चार नंबर में, तो आराम से आप क्वेश्चन कर सकते हो। अब चलते हैं आगे अगले पार्ट पर। इसके अगला क्वेश्चन हमारे पास क्या है, अब इनके अनुपातों को देखकर हमें यह बताना है कि रेखाएँ प्रतिच्छेदी हैं या समांतर हैं या संपाती हैं। वही चीज आ गई, कौन सी, अभी हमने पीछे डिस्कस करी थी, कहां पर, ये वाले क्वेश्चन में, जब मैंने ये क्वेश्चन लिया था, अपनी तरफ से एक एग्जांपल लिया था कि ये बताना था कि रेखाएं प्रतिच्छेदी हैं, संपाती हैं, समांतर। कैसे बताया था? इनके अनुपातों को देखकर, वही अनुपात ही तो निकाले थे। सेम टाइप का क्वेश्चन आपको बुक में दिया गया है कि इनके अनुपातों का तुलना करके, मतलब इनके अनुपातों का उपयोग करके आपको प्रतिच्छेदी, समांतर और संपाती बतानी है। नहीं बता लोगे क्या यार? आराम से बता लोगे। कैसे सर? ये हमारे पास पहला समीकरण हो जाएगा, ये दूसरा समीकरण हो जाएगा। पहले समीकरण को देख के हम a1, b1, c1 लिख लेंगे, दूसरे समीकरण को देख के a2, b2 और c2 लिख लेंगे। तो सर a1 कितना हो जाएगा? a1 हमारे पास हो जाएगा चार, b1 कितना हो जाएगा माइनस चार और c1 कितना हो जाएगा आठ। ऐसे ही a2 कितना हो जाएगा सात, b2 कितना हो जाएगा आठ और c2 कितना हो जाएगा माइनस का नौ। तो a1, b2, b1, c1 और a2, b2, c2, minus चिन्ह साथ में लेना है, माइनस का नौ माइनस का चार तभी लिखा है, ठीक है। प्लस के है वो प्लस के डायरेक्ट ही रहेंगे। अब अनुपात निकालना आपको पता है कैसे सर, a1 बटे ए टू, तो a1 बटे ए टू, ए वन की वैल्यू क्या है चार, ए टू की वैल्यू क्या है सात, तो चार बटे सात हो जाएगा। आगे आ जाओ, बी वन बटे बी टू, बी वन क्या है माइनस का चार, बी टू हमारे पास क्या है आठ, तो कितना आ जाएगा माइनस का एक बटे दो। कोई दिक्कत की बात नहीं। अरे पहले ही हमें दिख गया कि ए वन बटे A two does not equal to B one बटे बी टू, पहले ही हमें दिख गया, पहले ही दो अनुपात है, C one upon C two कुछ भी हो कोई दिक्कत नहीं, आठ बटे नौ है, बराबर भी निकल आता किसी के तो कोई दिक्कत नहीं है। हमें दिख रहा है कि A one upon A two does not equal to B one upon B two है, ये दोनों आपस में नहीं बराबर हैं, और नहीं बराबर तो रेखाएं कैसी होती हैं, प्रतिच्छेदी। कैसी होती हैं, प्रतिच्छेदी रेखाएं होती हैं। जो हमें यहां पर दिखा था ये कंडीशन में, कहां लिखा था, ये लिखा था कि हमारे पास अगर A one upon A two B one बटा बी टू ये बराबर नहीं है तो रेखाएं कैसी हो जाती थी, प्रतिच्छेदी हो जाती थी। तो ये रेखाएं कैसी हो जाएंगी सर, प्रतिच्छेदी हो जाएंगी। बस आराम से आप लिख सकते हो कि यहां पर पूरा आंसर लिखो, कैसे लिखोगे, ये लिखो, अतः अतः रेखाएं क्या है, रेखाएं प्रतिच्छेदी हैं। पूरा आंसर लिखो तो ज्यादा सही रहेगा, अतः रेखाएं प्रतिच्छेदी है, बस यही हमारा आंसर हो जाएगा कि सर हमें इससे हमने A one B one C one गुणांक लिख लिए और इनसे अनुपात निकाल लिया और ये हमने देख लिया A one upon A two does not equal है B one upon B two, ये डज नॉट इक्वल का साइन है मतलब इक्वल नहीं है, तो अतः रेखाएं प्रतिच्छेदी है, डायरेक्टली हम लिख सकते हैं। इस पे सेम टाइप का क्वेश्चन एक क्या बनता है, संगत असंगत का, जो मैंने बताया। इससे ये भी पूछ सकता था इसी में कि ये संगत और असंगत है या नहीं, तो प्रतिच्छेदी है मतलब कि कुछ ना कुछ हल मिलेगा इस निकाय का, इस निकाय का हल आएगा, एक बिंदु पर तो कटेंगे ही, प्रतिच्छेदी है तो। तो ये बात क्या होगी कि निकाय हमारे पास संगत होगा। सेम क्वेश्चन है दूसरे टाइप का कि इन अनुपातों का उपयोग करके बताओ निकाय संगत है या असंगत, तो उसके लिए भी क्या करेंगे, गुणांकों की तुलना करेंगे। पहला हमारे पास समीकरण क्या दिया गया, ये दिया गया है three x, three x plus two y बराबर पांच, ये पहला समीकरण है। दूसरा क्या है, two x minus three y बराबर सात, ये दूसरा समीकरण है। अब दोनों से तुलना कर सकते हैं आराम से, कोई दिक्कत नहीं। A one B one B two निकाल सकते हैं सारे, ए वन भी निकाल सकते हैं। क्या है ए वन, तीन के बराबर, बी वन हमारे पास क्या है, बी वन हमारे पास है दो के बराबर। अच्छा एक छोटी सी बात सर, ये जो सी वन होगा इसको प्लस का पांच लिखेंगे या माइनस का पांच लिखेंगे? जब हम तुलना करते हैं तो समीकरण व्यापक रूप में क्या होता है सर, व्यापक रूप में तो ये होता है A one x plus B one y plus का C one equal to zero, मतलब इक्वल के इस साइड होता है। कैसा होता है, इक्वल के इस साइड, और ये इक्वल के इस साइड लिखा है, तो पहले हमें इक्वल के इस साइड लाना होगा कि नहीं लाना होगा? तो एक काम पहले ये करना है, पहले हम इसको इक्वल के इस साइड ले लेते हैं, वहीं से स्टार्टिंग से ही, तो अच्छे से समझ में आ जाएगा। क्योंकि हमें पता है जब भी सर हम व्यापक समीकरण लिखते हैं, पीछे देखो व्यापक समीकरण आपने लिखाए थे, A one x plus B one y plus C one था, सी वन हमारे पास इक्वल के इस साइड था, सी टू भी इक्वल के इस साइड था, तो उस साइड जो भी लिखा हो कांस्टेंट में अचर में उसको पहले इस साइड ले आओ, तो लिख लेते हैं पहले इस साइड। तो यहां पर क्या हो जाएगा, ये सर हो जाएगा, पहला समीकरण लिख रहे हैं two x plus two y, पांच को हम इधर ले आए तो माइनस का पांच इक्वल टू जीरो, इसको पहला समीकरण दे दिया। दूसरा समीकरण हो गया two x minus three y minus का सात इक्वल टू जीरो, इसको दूसरा समीकरण दे दिया। अब हम लिखते हैं क्या, इनकी तुलना। अब तुलना करेंगे तो ए वन हमारे पास कितना है सर, ए वन हमारे पास तीन है, बी वन कितना है दो है, सी वन कितना है माइनस का पांच है, ठीक, क्योंकि चिन्ह के साथ लेना, अगर इधर वाला ले लेते प्लस का पांच आ जाता, मामला गड़बड़ हो जाता। ए टू एक्स कितना है, ए टू हमारे पास कितना है, ए टू हमारे पास है दो, बी टू हमारे पास कितना है माइनस का तीन, सी टू हमारे पास कितना है माइनस का सात। तो हम इस तरफ लाके ही कर दें क्योंकि व्यापक रूप इस साइड होता है, इस साइड करोगे फिर दोनों उस साइड हो तो बात अलग है, लेकिन हम ये चीज याद रखो स्टैंडर्ड तो दिक्कत नहीं होगी। अब इनका अनुपात निकाल लेते हैं, ए वन बटे ए टू क्या हो जाएगा तीन बटे दो, बी वन बटे बी टू, बी वन बटे बी टू कितना हो जाएगा दो बटे माइनस तीन, बी टू हमारे पास कहाँ ये, ठीक, लिख देते हैं पहले ए वन तो ये हो गया, बी टू हमारे पास माइनस का तीन है, तो बी टू हमारे पास कितना है माइनस का तीन, ये तीन बटे दो है, ये दो बटे माइनस तीन है। हमें दिख रहा है कि इनके अनुपात आपस में बराबर नहीं है, दिख रहा है ना, क्या है ए वन बटे A two does not equal to B one बटे बी टू, यहीं से दिख रहा है कि ये तीन बटे दो है, ये दो बटे माइनस तीन है, मतलब कि ये अनुपात आपस में बराबर नहीं है। सिंपल सी बात ये है, ये अनुपात बराबर नहीं है। अनुपात अगर ये बराबर नहीं तो रेखाएं प्रतिच्छेदी होती हैं और इसको हम बोलते हैं कि निकाय जो होगा वो कैसा होगा, संगत होगा। लिख देते हैं अतः, यही तो लिखा है हमसे, यही तो पूछा गया कि समीकरण युग्म संगत है या असंगत, तो लिख देते हैं यहां पर समीकरण युग्म पूरा लिखते हैं, समीकरण युग्म क्या है, समीकरण युग्म संगत है।
क्यों? क्योंकि रेखाएं प्रतिच्छेदी हैं। आपको पता है संगत कब होता है? संगत सर तभी होता है जब ये हमारे पास प्रतिच्छेदी हो या संपाती हो, प्रतिच्छेदी हो या संपाती हो तो संगत होता है। तो निकाय कैसा है? संगत। तो इस टाइप के कोई भी क्वेश्चन देखो, कोई जरूरी नहीं यही क्वेश्चन आएगा। अब इसमें अगर इक्वेशन बदल देगा, फिर पूछ दे प्रतिच्छेदी समांतर वो हमारे पास और प्रतिच्छेदी समांतर या संपाती है, तो आराम से बता लोगे, बस तुलना करनी है। सेम इसी इक्वेशन में दूसरी टाइप के इक्वेशन लिख दे, बस तुलना करके आपको यही बताना होगा कि संगत है या असंगत है। आप कोई भी इक्वेशन ले ले यहाँ पर, वो आप आराम से बता लोगे, बस तुलना ही करनी है, वो तुलना करके आराम से आप लिख दोगे संगत है या असंगत। ठीक, तो मैक्सिमम हम लोगों का पार्ट कवर हो गया। ये हम लोग की ग्राफी विधि पर जितने क्वेश्चन बनते हैं वो हम लोगों ने कर लिए। ग्राफी विधि में हमें ऐसे ही क्वेश्चन करने, एक तो जो पीछे हमने किया ये वाला क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, ये वाला क्वेश्चन, और एक हमने उसका निरूपण देखा ये वाला क्वेश्चन, इसी पर क्वेश्चन बनेगा। या एक क्वेश्चन उस पर बनता है जो हमने रेखाएं डायरेक्टली इनके गुणांकों पर पूछ दे, जहां पर आपको ग्राफ ना बनाना पड़े, क्योंकि इसका अगर ग्राफ बनाने बैठेंगे तो टाइम लगेगा, दस पंद्रह मिनट लग जाएगा, और हो सकता है क्वेश्चन दो ही नंबर में पूछा जाए, एक ही नंबर में पूछा जाए, तो क्या ग्राफ बनाएंगे? नहीं, फिर हम डायरेक्टली ऐसे ही करेंगे। और वैसे भी ये क्वेश्चन अगर ज्यादा मार्क्स में पूछ दिया जाए, किस्मत अच्छी रही, तो भी आप ऐसे ही करोगे, आप लिखोगे तुलना करने पर A one B one C one A two B two C two, आराम से लिख के गुणांकों की तुलना करके आंसर लिखाओगे, आपके पूरे मार्क्स मिलेंगे, कोई मार्क्स नहीं कट होने वाला है। ठीक है, अब चलते हैं अपने सेकंड जो मेथड था। सेकंड मेथड हमारे पास क्या था सर? प्रतिस्थापन विधि। क्या था हमारे पास? प्रतिस्थापन विधि और विलोपन विधि की बात करनी, तो प्रतिस्थापन विधि की तरफ चलते हैं। अब दूसरी विधि समझते हैं, प्रतिस्थापन विधि। प्रतिस्थापन विधि समझने के लिए एक पहले हम क्या करते हैं, एक एग्जाम्पल लिख लेते हैं, अपने मन से लिख लेते हैं। मैंने एक एग्जाम्पल पहले अपने मन से लिखा, उसी से समझते हैं। मान लो लिखा है x plus three y equal to two और ये लिखा है two x plus four y बराबर माइनस का सात। ये हमारे पास पहला समीकरण दिया है, ये दूसरा समीकरण दिया है। ठीक, अभी मान लेते हैं कि हमारे पास कोई दो समीकरण दिए गए। प्रतिस्थापन विधि का मतलब क्या है, पहले बात ये समझ लेते हैं, फिर क्वेश्चन हल करेंगे इसका। ठीक, प्रतिस्थापन विधि का मतलब क्या है? प्रतिस्थापन विधि सब्स्टिट्यूशन मेथड बोलते हैं। इसका मतलब यह है कि दो समीकरण अगर आपको हल करने हैं, हल करने का मतलब है कि उनके x और y के मान निकालने, ये दो समीकरण युग्म है, इसको हल करना है तो हमें क्या करना है, x और y के मान निकालने। तो आप किसी भी एक समीकरण से, इससे या इससे, इससे या इससे, किसी भी एक से, इससे या इससे, किसी भी आप एक को ले लो, यहां से या तो x का मान निकाल लो और उसको इस समीकरण में रख दो, इसकी जगह x की जगह, या आप इस समीकरण से x का मान निकाल लो और इस समीकरण में रख दो, कोई तरीके कोई दिक्कत नहीं, आप इससे भी निकाल सकते हो, इससे भी निकाल सकते हो, कोई उसकी डरने के बाद। या आप इस समीकरण से y का मान निकाल लो और इसमें रख दो, या इस समीकरण से y का मान निकालकर इस वाले में रख दो। मतलब एक समीकरण से x या y में से किसी एक का मान हम निकालेंगे और दूसरे वाले में पुट कर देंगे। या आप इस वाले से इसमें रखो या इस वाले से इसमें, और एक्स वाई में से किसी का भी एक का निकाल सकते हो। तो पहली स्टेप क्या करनी, मैं मेथड सीधा क्वेश्चन सॉल्व करके बता रहा हूं, उसी से क्लियर हो जाएगा। पहली स्टेप आपको क्या करनी, पहले समीकरण एक नाम दे देना है, एक को समीकरण दो नाम दे देना है। पहली स्टेप में ये काम करो कि समीकरण एक है, ये समीकरण दो है। अब हम एक समीकरण उठाएंगे, कोई भी, ये उठा लो चाहे ये उठा लो, कोशिश करो वो वाली उठाओ जिसमें x जो गुणांक लिखा है वो सबसे कम लिखा है। जैसे यहां पर गुणांक क्या है तीन, यहां पर गुणांक क्या है चार, यहां पे गुणांक क्या है दो, यहां पर गुणांक क्या है एक, x के आगे कुछ नहीं लिखा मतलब एक है। तो सबसे पहले वही वाली उठाओ, उससे कोई कैलकुलेशन जो होगी वो सिंपल रहेगी। हमने ये वाली उठाई, पहली वाली, माना लिखा हमने समीकरण एक से, हमने लिखा समीकरण एक से क्या है, x प्लस थ्री वाई बराबर टू, पहली समीकरण हमने ली। यहां से हम x का मान निकालते हैं क्योंकि उससे कैलकुलेशन सिंपल रहेगी। तो x बराबर हो गया टू माइनस का थ्री वाई, ये हमारे पास x बराबर हमने क्या किया, यहां से x बराबर यहां से निकाल लिया टू माइनस थ्री वाई, ठीक। अब हम लेते हैं समीकरण दो, अब लिखते हैं समीकरण एक से x का मान समीकरण दो में रखने पर, समीकरण दो में रखने पर, इससे हमने x का मान निकाला है, इससे x का मान निकाला समीकरण एक से। अब इस x के मान को हम इस समीकरण दो में रख रहे हैं, ध्यान से देखना, दो, अब x की जगह पर क्या रख देंगे, इस x का मान जो समीकरण एक से निकाला है, दो माइनस थ्री वाई प्लस का फोर वाई बराबर का माइनस का सात। हल करो, दो दूना चार, दो तिया छह, प्लस का चार वाई इक्वल टू माइनस का सात। तो क्या आ जाएगा, ये हो जाएगा चार उस साइड ले जाएंगे, मान लो माइनस छह वाई और माइनस का प्लस का चार वाई कितना हो जाएगा, माइनस का टू वाई, ये माइनस सात है, चार को उस साइड ले आए तो माइनस का चार हो गया, इधर करना है माइनस टू वाई बराबर माइनस सात और माइनस चार कितना हो जाएगा, माइनस का ग्यारह, माइनस और माइनस हो जाएगा प्लस, तो y बराबर क्या आ जाएगा ग्यारह बटे दो। ये y का मान आ गया ग्यारह बटे दो। कोई दिक्कत नहीं, गंदा संदा आ रहा है, बटे में आ रहा है, बटे में आ सकता है, पूरा पूरा जा रहा है, पूरा पूरा जा सकता है, जैसा आ रहा है वैसा आपको लिख देना है। y बराबर ग्यारह बटे दो आ गया। अब y का एक मान आपको आ गया है, अब y का मान किसी भी एक समीकरण में उठा के रख दो, x का मान मिल जाएगा, चाहे यहां रख दो चाहे यहां रख दो, एक मान मिल जाएगा। ठीक, मान लो हम समीकरण दो ही में ही रख देते हैं, समीकरण दो में ही रखते हैं, मान लो समीकरण दो से, अब इस y का मान समीकरण दो में हम रख रहे हैं, तो two x plus four, y की जगह क्या है ग्यारह बटे दो, तो यहां रख देते हैं ग्यारह बटे दो इक्वल टू माइनस का सात। दो से चार को काट देते हैं, दो दूना चार, तो टू एक्स प्लस ग्यारह दूना हो जाएगा बाईस बराबर माइनस का सात। बाईस को उस साइड ले जाते हैं तो टू एक्स बराबर क्या हो जाएगा, माइनस सात माइनस बाईस, तो टू एक्स बराबर क्या आ जाएगा सर, माइनस का ट्वेंटी नाइन, तो एक्स बराबर क्या आ जाएगा, माइनस का ट्वेंटी नाइन बटे का दो। कोई दिक्कत नहीं, जैसा आ रहा है वैसा रख दो। एक्स और वाई के मान आराम से निकाल सकते हो कि सर एक्स का जो मान आया, वाई का मान आया वो ग्यारह बटे दो और वाई का जो, एक्स का जो मान आया माइनस का उनतीस बटे दो, वाई का मान ग्यारह बटे दो, कोई दिक्कत की बात नहीं। आप इससे चाहते तो वाई का मान निकालते, फिर यहाँ पर वाई का कुछ मान आता उसको हम इस समीकरण के वाई में रख देते, उससे भी आंसर सेम आएगा। चाहे जो करो, चाहे इससे इसमें रखो, इससे इसमें रखो, बस आंसर सेम आएगा, कोई दिक्कत की बात नहीं। कैलकुलेशन थोड़ा सिंपल है, ऐसा चीज यूज करना कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि टाइम बचाना है, टाइम इंपॉर्टेंट है, उतने टाइम में हमें सारे क्वेश्चन करने हैं। तो जो क्वेश्चन बहुत आसानी से हो सकते हैं, एकदम सिंपल सिंपल क्वेश्चन है, इसमें जल्दी से ऐसा काम करना है कि खट से हमारा आंसर आ जाए और हम आगे क्वेश्चन की तरफ बढ़ सके। अब हमें दिख रहा है कि एकदम बढ़िया क्वेश्चन है कि समीकरण एक से हमने उठाया, इधर से मान पुट किया, आपको यही करना है प्रतिस्थापन विधि। एक मान निकालो, यक्स का यहाँ से निकाल लिया वाई के पदों में, तो वाई का मान इधर रख दिया, तो एक पूरी समीकरण ये वाई के रूप में आ जाएगी, उससे वाई का मान निकल आएगा। जब वाई का निकल आएगा फिर इन दोनों में किसी में रख लो, चाहे इसमें रख लो चाहे इसमें रख लो, मान वही हमारे पास आ जाएगा, कोई दिक्कत की बात नहीं। अगर इसमें भी रखते तो भी मान वही आता, ऐसा ना सोचना कि इसमें रखेंगे तो मान दूसरा आएगा। यहाँ रख के देख लो, वाई का मान ग्यारह बटे दो रखोगे तैतीस बटे चार हो जाएगा, उस साइड एलसीएम लोगे जाके दो माइनस तैतीस बटे चार, उनतीस बटे दो ही आ जाएगा हमारे पास, ठीक। तो आंसर हमारे पास सेम आने वाला है, उसके लिए परेशान होने की जरूरत नहीं। तो ये हो गया हमारे पास प्रतिस्थापन विधि। अब अगर हम विलोपन विधि की बात करें कि विलोपन विधि हमारे पास क्या होती है, दूसरी विधि, तो विलोपन विधि के लिए हमने एक एग्जाम्पल लिया है, फिर से एक एग्जाम्पल, इसी को भी एग्जाम्पल के माध्यम समझते हैं। ये सबसे बढ़िया विधि है और बहुत सिंपल रहती है जब कोई भी एक गुणांक सेम हो जाए। जैसे यहाँ पर y का गुणांक आपको सेम दिख रहा होगा तो बहुत सिंपल हो जाती है। कैसे, देखो ध्यान समझते हैं। मान लो यहाँ पर ध्यान से देखो, एक समीकरण पहली हमें ये दी गई है, दूसरी ये दी गई। विलोपन विधि का मतलब होता है एलिमिनेशन, एक को हम एलिमिनेट करते हैं मतलब गायब कर देते हैं, चाहे एक्स को गायब कर दो चाहे वाई को गायब कर दो। एक को गायब कर दोगे तो एक का मान आराम से निकाल सकते हो। अगर एक्स को गायब कर दिया तो वाई का मान आराम से निकल आएगा, अगर वाई को गायब कर दिया तो एक्स का मान आराम से निकल आएगा, निकाल सकते हैं। अगर गुणांक समान दिए गए किसी भी एक के, चाहे एक्स के दे दिए जाए चाहे वाई के दे दिए जाए, तो तो क्वेश्चन एकदम आसान हो जाता है, डायरेक्टली हम इनको काट सकते हैं अगर उनके चिन्ह विपरीत है। चिन्ह विपरीत होने का मतलब क्या है, जैसे यहां पर प्लस का लिखा है, यहां पर भी प्लस का लिखा है, तो ऐसे हम नहीं काट सकते क्योंकि प्लस और प्लस तो जुड़ जाएंगे, तीन और तीन छह वाई हो जाएगा। अगर एक प्लस का है, एक नीचे वाला माइनस का मिल जाए तो इसको कट कर सकते हैं, या दोनों अगर माइनस के दिए गए तो ऊपर माइनस है, अगर नीचे वाला प्लस का मिल जाए तो माइनस प्लस कट जाएगा। तो दोनों अगर सेम है तो हमें एक को माइनस एक को बदलना पड़ेगा। अगर दोनों हमारे पास अलग अलग पहले से एक प्लस है एक माइनस है, या एक माइनस है एक प्लस है, तो कुछ नहीं बदलना पड़ेगा, डायरेक्टली कट जाएंगे।
तो जब हमारे पास इस प्रकार की कंडीशन है, मैं कंडीशन लिख देता हूं तो जिससे आसानी से क्लियर हो जाए। अगर हमारे पास दोनों चिन्ह अलग अलग हैं, या तो प्लस माइनस है या माइनस प्लस है, ठीक, गुणांकों में, तो हम लिखते हैं जोड़ने पर। तो हम क्या लिखते हैं, जोड़ने पर, सीधे जोड़ देते हैं। प्लस माइनस के होंगे तो कट जाएंगे, माइनस प्लस है तो भी कट जाएंगे। अगर दोनों सेम है, ये माइनस माइनस है या प्लस प्लस है, तो हम लिखते हैं घटाने पर। क्या लिखते हैं, घटाने पर। अगर घटाने पर क्या होता है कि घटाने पर सर ये होता है कि जो नीचे वाली समीकरण लिखी होती है इसके चिन्ह बदल जाते हैं। अगर ये चिन्ह बदल जाएंगे, ये माइनस है तो क्या हो जाएगा, प्लस, ये अच्छा ये सेम होना चाहिए ना, सेम है, ये माइनस माइनस है प्लस प्लस है। हम उसके केस में क्या लिखते हैं, घटाने पर। अगर वो माइनस माइनस है तो नीचे वाले के हमारे पास घटाने पर जब हम लिख देंगे तो नीचे वाले समीकरण के चिन्ह बदल जाएंगे। माइनस है तो प्लस हो जाएगा, फिर माइनस प्लस कट जाएगा, प्लस प्लस है तो नीचे वाले का फिर से बदल जाएगा, तो प्लस माइनस होकर फिर से कट जाएगा। तो बस ये याद रखना है, अगर हमें कंडीशन ऐसी दे दी गई कि दोनों के ये हमारे पास गुणांक समान है तो काम हमारा सिंपल हो गया, एकदम काम आसान हो गया, कोई दिक्कत की बात ही नहीं है। तो क्या करना है, जैसे हमने पहला समीकरण लिखा, दूसरा इसको हम ऐसे डायरेक्टली लिखेंगे और यहां पर लिखेंगे घटाने पर। घटाने पर क्यों लिखा सर, क्योंकि यहां पर प्लस का था, यहां प्लस का, तो नीचे वाले समीकरण के चिन्ह बदल जाएंगे। ये प्लस का है तो माइनस का हो जाएगा, ये भी प्लस का है माइनस का हो जाएगा, ये प्लस का है माइनस का हो जाएगा। तो x माइनस टू एक्स तो कितना हो जाएगा, माइनस का x, ये तो कट जाएगा क्योंकि प्लस और माइनस इक्वल टू आठ माइनस का सात माइनस का आठ माइनस का एक, तो x बराबर क्या आ जाएगा वन, क्योंकि माइनस माइनस हो जाएगा प्लस, तो x की वैल्यू आ जाएगी वन। अब फिर वही काम करना है, x की हमारे पास वैल्यू आ गई, किसी भी समीकरण में रख दो, y की वैल्यू मिल जाएगी। समीकरण एक में रख देते हैं, आसान है। समीकरण एक से समीकरण एक में रखते हैं, x की वैल्यू रख दो, one plus three y equal to सात, तो थ्री वाई इक्वल टू सात माइनस एक, थ्री वाई इक्वल टू छः, तो y बराबर तीन दूना छः, तो y की वैल्यू क्या आ गई, दो आ गई। तो x का हमें x का मान मिल गया सर हमारे पास वन, y की वैल्यू मिल गई दो। ये दोनों के मान जब हमें निकालना है, ये विधियां हैं समीकरण को हल करने की। हल करने का मतलब है कि उनका मान निकालने की। अगर हमें गुणांक समान दिए गए तो तो कोई दिक्कत नहीं, प्लस प्लस के थे इसलिए घटाने पर किया तो ये माइनस हो गया, ये माइनस हो गया, ये माइनस हो गया। अगर ये प्लस माइनस होता तो हम जोड़ने पर यहां लिखते, डायरेक्टली कट हो जाते, हम चिन्ह नहीं बदलते, ठीक। अगर ये माइनस माइनस भी होते तो भी कोई दिक्कत नहीं, तो हमें क्या करना पड़ता, घटाने पर लिखना पड़ता, क्योंकि दोनों हमारे पास सेम चिन्ह के होते तो एक चिन्ह विपरीत करना होता। जब भी विपरीत करना होगा, क्योंकि विपरीत चिन्ह ही कैंसिल होंगे, प्लस माइनस ही तो कैंसिल होगा, प्लस प्लस तो जुड़ जाएगा, माइनस माइनस भी जुड़ जाता है। तो सिंपल क्या होना है, जब विपरीत चिन्ह हो तब आप ये काम करेंगे। तो ये होती है विलोपन विधि। अब मान लो ये तो हमें गुणांक समान दिए गए थे, किसी कंडीशन में गुणांक समान ना हो, फॉर दिस कंडीशन. अब यहां में दिख रहा है कि टू एक्स फाइव एक्स है, ये सेवन वाई थ्री वाई है, गुणांक कोई समान नहीं, ना एक्स का समान है ना वाई का समान है, कोई तो एक समान होता। अब एक भी समान नहीं तो क्या करेंगे, तो सर हम उनके गुणांक समान बनाएंगे, बस कुछ नहीं करना, उनके गुणांक समान बनाना है। सर गुणांक कैसे समान बनाएंगे, सर गुणांक कैसे समान बनाएंगे कि ऊपर वाले समीकरण में जो x का गुणांक है उसको नीचे वाली समीकरण में गुणा कर देंगे और जो नीचे वाली समीकरण में x का गुणांक है उसको ऊपर वाली समीकरण में गुणा कर देंगे, कोई दिक्कत नहीं। आप ये कंडीशन y के साथ भी लगा सकते हो कि y वाला जो गुणांक है नीचे वाली समीकरण में उसको ऊपर वाले में गुणा कर लेंगे पूरी समीकरण में, और नीचे वाला जो ऊपर वाला y का गुणांक है उसको पूरा नीचे वाले समीकरण में गुणांक कर लेंगे। अगर आप x वाले का करोगे तो x के गुणांक समान हो जाएंगे, अगर आप y वाले गुणांकों का गुणा करोगे तो y वाले गुणांक समान हो जाएंगे। किसी एक का ही तो समान बनाना है हमें, एक का समान बन जाएगा, एक का हम आराम से निकाल लेंगे, तो कर लेते हैं ना। अब हम यहां पर क्या करते हैं, हम एक मान लो बनाना है, मान लो x का बनाते हैं, तो x का बनाने के लिए क्या करते हैं, इसको समीकरण एक दे देते हैं, इसको समीकरण दो दे दो। तो समीकरण एक में बस विपरीत का गुणा करना है। समीकरण एक में किससे गुणा करेंगे, इस पांच से, नीचे वाले समीकरण के जो x का गुणांक है, तो समीकरण एक में पांच से गुणा करने पर तथा समीकरण दो में, तथा समीकरण दो में किससे करेंगे, समीकरण दो में, इस समीकरण दो में दो से, समीकरण दो में दो से गुणा करने पर, तभी तो गुणांक समान बनेगा। गुणा करने पर करते हैं गुणा। इसमें मान लो हमने पांच से किया तो ऊपर वाली समीकरण में पांच से करो तो पांच दूना दस एक्स, पांच सते पैंतीस वाई इक्वल टू पांच एकम पांच। ये समीकरण मान लो हमारे पास तीन आ गई। नीचे वाले में दो से, दो पंचे दस एक्स, दो तिया छह वाई और आठ दूना सोलह, समीकरण चार बन गई। यक्स के गुणांक समान बना लिए, बना लिए ना समान एक्स के गुणांक। अब एक्स के गुणांक समान तो है लेकिन ये भी प्लस का, ये भी प्लस का है, तो हम क्या लिखेंगे, घटाने पर। घटाने पर क्या होगा, ये माइनस हो जाएगा, ये माइनस हो जाएगा, ये माइनस हो जाएगा, जो जो प्लस है वो सारे माइनस हो जाएंगे। ये कैंसिल हो गया, पैंतीस से छह चले गए हमारे पास उनतीस वाई हो गया। पांच माइनस सोलह है तो माइनस सोलह अगर जाएगा तो कितना हो जाएगा, माइनस का ग्यारह, तो y बराबर क्या आ जाएगा, माइनस का ग्यारह बटे उनतीस। बड़ा गंदा सा आया भाई। Y का मान क्या आ जाएगा, माइनस ग्यारह बटे उनतीस। अब y का मान हमें किसी एक समीकरण में रखना पड़ेगा और x का मान निकालना पड़ेगा। कोई दिक्कत नहीं, बंदा सा बन रहा है तो जो बन रहा है उसको सॉल्व कर लेते, सही है ना। हमने यहाँ पर पांच से किया था, पांच दूना दस, पांच सत्ते पैंतीस, पांच एकम पांच, ये दो पंचे दस, दो तीन छह, दो चौक दो अट्ठी सोलह। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं जो है। अब y का मान रख लेते हैं, मान लो हम समीकरण किसी में रख लो, समीकरण दो से, समीकरण दो से रखते हैं, किसका y का मान रखना है, तो फाइव एक्स प्लस का थ्री, y की जगह क्या रखोगे, माइनस का ग्यारह बटे उनतीस इक्वल टू हमारे पास क्या हो जाएगा, आठ। तो फाइव एक्स इक्वल टू क्या हो जाएगा, माइनस तैतीस, ग्यारह तिया तैतीस बटे उनतीस आठ। तो फाइव एक्स इक्वल टू आठ प्लस तैतीस बटे उनतीस। एलसीएम ले लेते हैं यहाँ पर, इसके बटे में एक है, एलसीएम ले लो तो उनतीस का आठ में गुणा हो जाएगा, तो यहाँ से कितना हो जाएगा आठ नौ अठी बहत्तर और आठ दूना सोलह और सोलह और सात कितना हो जाएगा तेईस, तो दो सौ बत्तीस और प्लस तैतीस बटे उनतीस हो जाएगा। तो फाइव एक्स बराबर क्या आ जाएगा सर, ये आ जाएगा, जोड़ दो दो तीन पाँच तीन तीन छः दो, दो सौ पैंसठ बटे उनतीस। अब x बराबर कितना आ जाएगा, पांच से इधर भाग हो जाएगा तो दो सौ पैंसठ बटे उनतीस और गुणे में पांच नीचे और आ जाएगा, पांच से इसको काट लेते हैं, पचम पच्चीस पचम पच्चीस, तो आ जाएगा पचपन बटे उनतीस, ये आ जाएगा x की वैल्यू। कोई दिक्कत नहीं, सॉल्यूशन हमें सॉल्व करना आना चाहिए, मेथड आना चाहिए, कुछ गंदा संदा सा बनना है तो बन जाने दो, कोई दिक्कत नहीं, आराम से आप सॉल्व कर सकते हो। गुणा भाग जोड़ घटाना है, हम नाइन से ही सीखते चले आ रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं। एक्स से एक्स कैंसिल किया, वाई में जो बना वाई की वैल्यू निकाली, वाई की वैल्यू चाहे इसमें रख लेते चाहे इसमें, हमने मान लो समीकरण दो में रखी, आप इसमें रखोगे तो भी कोई दिक्कत नहीं, यहाँ रख के हमने सॉल्व किया पचपन बटे उनतीस आ रहा है, आप इसमें रख के देखना, देखना पचपन बटे उनतीस आ रही कि नहीं, सॉल्व करना, कोशिश करना करने की, सॉल्व हो जाएगा, कोई दिक्कत की बात नहीं। तो ये हो गया हमारे पास विलोपन विधि। अगर गुणांक समान नहीं है तो उसे समान जबरदस्ती हम बनाएंगे, अगर समान है तो हमारी अच्छी बात है, आराम से क्वेश्चन सॉल्व हो गया, नहीं है तो हम बना लेंगे और सॉल्व कर लेंगे। तो प्रतिस्थापन में हम उसको बदलते हैं, एक के मान एक से एक्स के निकाल के वो दूसरे वाले में रखते हैं या वाई के निकाल के दूसरे वाले में रखते हैं, और प्रति विलोपन में हम क्या करते हैं, एक को हटा ही लेते हैं गुणांक समान बनाकर, बस कुछ नहीं करना। अब इसी पर क्वेश्चन बनते हैं, लॉन्ग टाइप के क्वेश्चन, उन्हीं की हमें प्रैक्टिस करनी, वो हमारा लास्ट टॉपिक है कि हमें किस प्रकार से जो थ्योरी वाले क्वेश्चन है, भाषा संबंधी, इस प्रकार के या इस प्रकार के या इस प्रकार के, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, कंफर्म एक क्वेश्चन है, श्योर एक क्वेश्चन है, चार या पांच लॉन्ग में क्वेश्चन एक मिलेगा, इस प्रकार का क्वेश्चन पक्का है, श्योर है। इन क्वेश्चन की अब हमें प्रैक्टिस करनी है कि कैसे क्वेश्चंस लगाने हैं। मैं सारे कराऊंगा, हर टाइप का क्वेश्चन, ऐसा नहीं है कि मतलब कि सर बस मेन मेन बताया ऊपर ऊपर चले गया, मैं क्वेश्चन प्रैक्टिस भी करा रहा हूं साथ में, इसी वजह से, ताकि कॉन्सेप्ट के साथ जब तक क्वेश्चन प्रैक्टिस नहीं होगी तब तक मजा नहीं आएगी। मैथ आती तभी है जब आप क्वेश्चन करना आसानी से आ जाता है, क्वेश्चन को आप फील कर पाते हो, जितनी प्रैक्टिस कर पाते हो। तो सबसे पहले हम क्वेश्चन से ही स्टार्ट करते हैं, इन्हीं के तीन चार क्वेश्चन और कराने हैं, वो क्वेश्चन करा के भी हम क्लास फिनिश करेंगे। थोड़ी लंबी होगी, कोई दिक्कत की बात नहीं, लेकिन पूरा हमारा वन शॉट रेडी हो जाएगा, पूरा रिवीजन हो जाएगा, ये गारंटी है मेरी, ठीक है। कोई बोर तो नहीं हो रहा भाई? तो स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन हमारे पास क्या दिया गया है, सातवां नंबर क्वेश्चन है, इसी क्वेश्चन से पहले स्टार्ट करते हैं। अब इस क्वेश्चन में हमसे क्या कह रहा है कि यदि अंश में एक जोड़ दें और हर में एक घटा दें तो भिन्न एक में बदल जाती है, यदि हर में एक जोड़ दें तो वह एक बटे दो हो जाती है, वह भिन्न क्या है? मतलब कि हमें यहां पर भिन्न को बताना है कि भिन्न वह क्या होगी। जब किसी भिन्न में हम अंश में एक जोड़ देते हैं और हर में एक घटाते हैं तो वह एक बन जाती है, जबकि उसके हर में अगर हम एक जोड़ देते हैं तो वो एक बटे दो बन जाती है। तो उस भिन्न को हमें ज्ञात करना है। अच्छा, भिन्न होती क्या है? भिन्न वही होती है जब उसको हम अंश बटे हर के रूप में लिख देते हैं। याद है ना सबको कि भिन्न क्या होती है? भिन्न वो संख्या होती है जिसको हम अंश बटे हर के रूप में लिखते हैं।
तो इसमें अगर हमें अंश और हर चाहिए तो इसको मान लेते हैं कुछ, सीधी सी बात है। अंश और हर चाहिए तो दो हमारे पास चीजें चाहिए, दो ही वेरिएबल हमें चाहिए, दो अननोन चर चाहिए, तो उनके लिए हम उसको एक्स और वाई मान लेते हैं। हम क्या करते हैं, यहाँ पर मान लेते हैं पहले भिन्न को। पहली चीज हम क्या लिखते हैं, माना भिन्न एक्स बटे वाई है, ठीक। एक्स बटे वाई का मतलब क्या है कि एक्स उसका अंश है, वाई उसका हर है। तो हमने मान लिया कि माना भिन्न एक्स बटे वाई रूप की है कोई, ठीक, कोई दिक्कत नहीं। अब क्वेश्चन पर आ जाओ। दोनों इक्वेशन बनाने के लिए, दो समीकरण बनाने के लिए चीजें बताई हुई हैं, क्या बताई हैं बस वही हमें अच्छे से समझना है। सबसे पहले समीकरण का निर्माण करना है, वो बेहद इंपॉर्टेंट है और एक बार में ही समझ में आ जाएगा, बस ध्यान से देखो। कह रहा है कि यदि हम अंश में एक जोड़ दें, जो ये कह रहा है वो करते जाओ। अंश क्या है, एक्स, तो एक्स में हमने क्या किया, अंश में एक जोड़ दिया, ठीक। आगे क्या बोला, तथा हर में एक घटा दें, हर क्या है वाई, तो वाई में एक घटा दें तो वाई माइनस वन कर दिया, ठीक। तो भिन्न एक हो जाती है, मतलब अगर इस भिन्न को हल किया जाता है तो वो एक हो जाती है। यहां से हमें पहला समीकरण मिल गया, बस ये हमारा पहला समीकरण हो गया। अगली बात क्या कह रहा है कि यदि हर में एक जोड़ दे, ठीक है, दूसरी समीकरण बना रहे हैं, अगर हम हर में एक जोड़ दें, भिन्न हमारी क्या है एक्स बटे वाई, इसके हर में हमने एक जोड़ दिया, हर क्या था वाई, वाई में हमने एक जोड़ दिया तो वह एक बटे दो हो जाती है, तो वह एक बटे दो हो जाती है। यहां से समीकरण दूसरा मिल जाएगा हमारे पास। ये समीकरण एक बन गया, ये समीकरण दो बन गया। यहां से अभी समीकरण के नाम नहीं देते हैं, बस यहां से हम दो समीकरण बना लेंगे। सीधी सी बात यह है कि इससे हम एक समीकरण बना लेंगे, एक इससे समीकरण बना लेंगे। यहां पर हम एक चीज लिख देते हैं प्रश्नानुसार, कि हमने प्रश्न से पढ़कर ही ये इक्वेशन बनाई है, प्रश्न के अनुसार हमने जो समीकरण बनते हैं वो हमने बना दिए। सेम इसी तरह हमें एग्जाम में लिखना है कि पहले माना हमने भिन्न को एक्स बटे वाई है, फिर प्रश्नानुसार जो जो उसने कहा वो हमने कर दिया। अब दो समीकरण का निर्माण करते हैं। क्या करोगे, तिर्यक गुणा कर देते हैं, इसका इधर इसका इधर, तो यहाँ कुछ है नहीं, मतलब बटे में वन है, इधर गुणा हो गया, तो x plus one equal to y minus one. तो यहां से x का मान निकालें तो y माइनस वन, वन इधर गया तो ये भी माइनस वन, एक्स बराबर आ गया y माइनस टू। ये बन गई हमारे पास पहली समीकरण। इसको हम डाल देते हैं समीकरण नंबर एक। अब वहां से दूसरी समीकरण बना लेते हैं, इसमें भी यही करते हैं, दो से इधर गुणा टू एक्स बराबर y प्लस वन। तो यहां से अगर हम देखें ये टू एक्स बराबर y प्लस वन आ गई। अब यहां से दूसरी समीकरण हमें मिल जाएगी, सीधे यहीं से ये दूसरी समीकरण मिल गई। अब यहां पर दो समीकरण है, एक और दो में दिख रही है, हमें कौन सा मेथड लगाना है, हमारे पास तीन विधियां हैं, बेसिकली दो विधियां भी हमें पढ़ी है कि प्रतिस्थापन विधि या विलोपन विधि, दो विधियों से किसी भी विधि से हम हल कर सकते हैं। तो कौन सी विधि कब लगानी है, यह भी क्वेश्चन रहता है मन में कि सर हम कौन सी विधि कब लगाएं।
दोनों से आंसर सेम आएगा। अगर आप इस क्वेश्चन में प्रतिस्थापन विधि से हल करते हो तो भी आंसर सेम आएगा, विलोपन विधि से हल करते हो तो भी सेम आएगा, दोनों से आंसर सेम आने वाला है। लेकिन हमें किसके अकॉर्डिंग क्वेश्चन सॉल्व करना, हमें कौन सी विधि कब लगानी है, तो सबसे अच्छा तरीका यहाँ पे हमें क्या दिख रहा है, क्या चीज लगाना आसान लिख रहा है कि यहाँ से हमें x की वैल्यू हमने निकाल कर रखी है और इस x की वैल्यू अगर हम यहाँ पर जमा दें, यहाँ पर रख दें इस x की जगह, तो हमें तुरंत यहाँ से y की वैल्यू मिल जाएगी और y की वैल्यू हम किसी भी एक समीकरण में रख के x की वैल्यू निकाल लेंगे। तो यहाँ पर प्रतिस्थापन विधि आसान है। अगर हमें विलोपन लगानी है तो विलोपन भी लग सका, लगा सकते हैं, फिर हम एक तरफ समीकरण एक दो रखकर फिर हम अलग अलग हल करें, लेकिन यहाँ पर निकली हुई रखी हुई है, इसलिए हम ये समझाना चाह रहे हैं कि कब कौन सी लगानी है। तो आपको दिख रहा है कि x बराबर y minus two लिखा है, इसको हम सीधे यहाँ पर रख के सीधे हल कर लेते हैं। तो वही काम करते हैं, हम लिखते हैं समीकरण एक से x का मान समीकरण दो में रखने पर, समीकरण दो में रखने पर कोई दिक्कत नहीं, आप अगर विलोपन से हल करना चाहें विलोपन से कर सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। यहाँ पे हम रखते हैं x की जगह पर क्या रखोगे, y minus two रख दो, y minus two हल कर लेते हैं, y minus two equal to y plus one, ये हो गई टू वाई माइनस का four equal to y plus one, y को इधर ले आए तो ये हो गया टू वाई माइनस का y equal to one plus का फोर, तो यहाँ से हो गया y बराबर फाइव, मतलब y का मान क्या आ गया, फाइव आ गया, मतलब हर आ गया हमारे पास, हर क्या था y, तो y बराबर फाइव है, x का मान हमें निकालना है, यहीं पे रख देते हैं इधर, तो x का मान अगर हमें निकालना है तो y की जगह हम फाइव रखते हैं, फाइव माइनस टू, तो यहाँ से x बराबर क्या आ जाएगा तीन। तो x हमारे पास जो है इस भिन्न का जो हमारे पास अंश है वो तीन आ गया, हर पांच आ गया। तो हम यहाँ पर लिखते हैं, आंसर लिखते हैं, अतः भिन्न तीन बटे पांच है। सीधे इक्वल का साइन नहीं लगाते हैं, सीधे लिखते हैं भिन्न तीन बटे पांच है, भिन्न हमारे पास तीन बटे पांच है। आपको दिख भी रहा होगा, अगर इस भिन्न के अंश में एक जोड़ दिया जाए तो ये चार हो जाएगी, हर में एक घटा दिया जाए तो यहां भी चार हो जाएगी, तो भिन्न एक बन जाती, चार बटे चार होगा वो एक बन जाएगी। ऐसे आंसर वेरीफाई भी हम लोगों का हो रहा है कि तीन बटे पांच हमारी भिन्न होगी, दिख भी रहा है कैसे होगी। तो इस तरीके से हमें समीकरण का निर्माण करके क्वेश्चन हल करने होते हैं। बहुत आसान क्वेश्चन होते हैं, बस हमें प्रैक्टिस की जरूरत है। एक दो बार ऐसे क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करोगे सारे क्वेश्चन आप थ्योरी वाले सॉल्व कर सकेंगे। एक तो ये क्वेश्चन बनता है जो हमारे पास भिन्न के रूप में बनता है, बहुत पूछे जाने वाला क्वेश्चन है, तीन नंबर में क्वेश्चन आराम से बन जाता है और ये आता ही है, ठीक। या तो भिन्न नहीं पूछेगा तो दूसरा बेहद इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, एक बेहद पैटर्न हमारे पास जो अगर क्वेश्चन बनता है जो पैटर्न पर हम सेम पैटर्न पर क्वेश्चन बनता है, ये पुस्तकालय का क्वेश्चन है, लाइब्रेरी का, एक्सरसाइज में भी दिया गया है। एक क्वेश्चन आप उदाहरण में भी देख सकते हो, तो एक पुस्तकालय पर बनता है क्वेश्चन, सेम ऐसा ही हॉस्टल पर भी क्वेश्चन बनता है कि किसी बोल देगा, और कहीं कहीं उस पर भी क्वेश्चन बनता है कि किराए पर क्वेश्चन बनता है कि आपने पांच किलोमीटर जो बस के द्वारा सफर तय किया तो उसका किराया इतना था, अगला किलोमीटर जब तय किया तो उसका कुछ अलग किराया था, अगला किलोमीटर तय किया तो उसका अलग किराया था। उन सेम टाइप के क्वेश्चनों का पैटर्न जो होता है वो सेम इसी तरह के सॉल्व होता है जिस तरीके से हम ये क्वेश्चन करेंगे। देखो इस क्वेश्चन को कैसे करना है, बहुत प्यार से हो जाएगा क्वेश्चन। कह रहा है किराए पर पुस्तकें देने वाले किसी पुस्तकालय का प्रथम तीन दिनों का एक नियत किराया है। एक मतलब कि फिक्स प्राइस है कि तीन दिन के लिए कोई बुक ले जाता है पुस्तकालय से, लाइब्रेरी से, तो तीन दिन तक उसका फिक्स किराया है कि ये पांच रुपए देने ही है आपको या दस रुपए देने ही है, वो आपको फिक्स है, ठीक, वो हमें नहीं पता अभी कितना है, उसका किराया फिक्स है। अगली बात क्या कह रहा है, तथा उसके बाद प्रत्येक अतिरिक्त दिन का अलग किराया है। मतलब तीन दिन के बाद जब अगला दिन होता है, चौथा या पांचवा या छठा दिन होता है, तो उस एक दिन का अतिरिक्त किराया कुछ देना पड़ता है, अलग से हमें कुछ किराया देना पड़ता है, ठीक। मान लेते हैं सरिता ने सात दिनों तक एक पुस्तक रखने के लिए सत्ताईस रुपए दिए। सरिता कोई लड़की है जो सात दिनों के लिए पुस्तक लाई और उस सात दिनों के लिए जो पुस्तक लाई तो उसका किराया उसने सत्ताईस रुपए दिया उसको, लाइब्रेरियन को। फिर जबकि सूसी ने एक पुस्तक पांच दिनों तक रखने पर इक्कीस रुपए दिए, और कोई एक दूसरी लड़की है जब उसने पांच दिन के लिए वही बुक ली तो उसने इक्कीस रुपए अदा, अदा किए। तो नियत किराया तथा प्रत्येक दिन का किराया ज्ञात कीजिए। मतलब जो फिक्स किराया है, जो तीन दिन तक फिक्स है, उसकी वैल्यू ज्ञात करना, और जो अगले दिन का नियत किराया मतलब अतिरिक्त किराया लग रहा है उसकी भी वैल्यू हमें यहां पर ज्ञात करनी है। चलिए कैसे करना है इस क्वेश्चन को, देखने में क्वेश्चन बड़ा है, अभी क्वेश्चन देखना कितनी आसानी से हो जाता है। ध्यान से देखिएगा, एक ही बार में क्वेश्चन क्लियर हो जाएगा। कहा किराए पर पुस्तक लेने के लिए पुस्तकालय ने प्रथम तीन दिन का तो फिक्स है, ठीक, सात दिन पहले उसने कोई बुक ले जाता है, कौन, सरिता ले जाती है, नाम से इतना हमें नहीं लेना देना है, हमें दिन से लेना देना है क्योंकि दिन पे ही डिपेंड कर रहा है किराया। तो सात दिनों तक एक पुस्तक रखने का किराया कितना है, सत्ताईस रुपए। जब सात दिन तक कोई पुस्तक ले गया तो उसका उसने किराया कितना दिया, सत्ताईस रुपए दिया, ठीक। अब जब वही बुक पांच दिन के लिए ले गई तो किराया कितना दिया सर, किराया दिया पच्चीस इक्कीस रुपए, ठीक। ये हमने मान लिया कि सात दिन तक हमें ये दिया गया, जो दिया गया पहले हमने वो लिखा कि सात दिन तक जब सरिता बुक ले गई तो उसका किराया उसने सत्ताईस रुपए दिया, और पांच दिन के दूसरी लड़की सूसी ले गई तो उसने जो किराया दिया वो इक्कीस रुपए दिया, ठीक। जो फिक्स किराया है, दो तरह के किराया है यहाँ पर, एक तो फिक्स किराया है, देखो नियत किराया जिसे बोल रहे हैं, फिक्स जो किराया पड़ रहा है उसके दिन, और उसके अलावा प्रत्येक दिन का किराया जो दिया है, अतिरिक्त जो किराया है वो हमारे एक प्रकार का किराया है। तो यहां पर हम पहले लिखते हैं, हम लिखते हैं माना नियत किराया, नियत किराया समझ रहे हैं, फिक्स जो तीन दिन के लिए पड़ रहा है उसको पहले मानते हैं। माना नियत किराया एक्स है, कोई दिक्कत नहीं, एक्स के अलावा भी कुछ मान सकते हो, एक्स वाई में इक्वेशन चल रही तो एक्स ही मानते हैं, वही सही है। माना नियत किराया एक्स है तथा जो अतिरिक्त किराया पड़ रहा अगले दिन से, चौथे दिन से, उसको वाई मान लेते हैं, तथा अतिरिक्त किराया वाई है, ठीक। ये आगे का किराया हमारा लग रहा है कि चौथे दिन से जो किराया लग रहा है वो अतिरिक्त किराया में हमने ले लिया, जो प्रत्येक दिन का अलग से किराया उसको हमने वाई मान लिया, ठीक। सात दिन का किराया उसने सत्ताईस रुपए दिया ही है, पांच दिन का किराया इक्कीस रुपए दिया है। सात दिन मतलब समझ रहे हो, ये मान लो पहला दिन, दूसरा दिन, तीसरा दिन, चौथा दिन, पांचवा दिन, छठा दिन, सात दिन। ये नीचे हम पांच दिन लिख रहे हैं, पहला दिन, दूसरा दिन, तीसरा दिन, चौथा दिन, पांचवा दिन, ठीक। जब सरिता बुक ले गई तो सात दिन तक जो, ए, तीन दिन तक जो किराया उसने दिया, क्या लिखा है कि तीन दिन का किराया जो है प्रथम तीन दिन, पहला, दूसरा, तीसरा, पहले, दूसरे और तीसरे दिन जो उसने किराया दिया वो फिक्स किराया था, उसको हमने एक्स मान रखा है कि वो फिक्स किराया एक्स दे रही है। लेकिन अगले प्रत्येक दिन के लिए क्या करती है, तथा उसके बाद प्रत्येक अतिरिक्त दिन का अलग किराया। उसके बाद चौथा, पांचवा, छठा, सातवां दिन जो है, चौथा, पांचवा, छठा और सातवां दिन जो है, इस दिन अलग अलग रोज अतिरिक्त किराया दे रही है। यहां भी मान लो वाई दिया, यहां भी वाई दिया, यहां भी वाई दिया और यहां भी वाई दिया। यही तो लिखा है कि उसके बाद प्रत्येक अतिरिक्त दिन का अलग किराया है। प्रत्येक अलग दिन जब वो दे रही है तो अलग दिन का किराया पड़ रहा है, तो वाई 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 अलग दिया उसने। ऐसे ही जब ये पांच दिन ले गई तो इसमें प्रथम तीन दिन तो फिक्स था कि इसने भी यक्स दिया, लेकिन अगले चौथे और पांचवें दिन इसने भी वाई दिया। वो अतिरिक्त किराया माना है हमने कि पांचवा और जो चौथा और चौथे के बाद जो दिन आपका लग रहे हैं उसमें अतिरिक्त किराया वो वाई दे रही है। अब समीकरण कैसे बनानी है, ऐसे ही समझो। तीन दिन तो फिक्स है, एक्स प्लस चौथा, पांचवा, छठा, सातवां, मतलब कि चार दिन जो है वो उसने क्या दिया वाई, तो फोर वाई इक्वल टू कितना रुपए देना पड़ा, जब एक्स दिन का किराया और चार दिन अतिरिक्त किराया मिलकर कितना देना पड़ा, सत्ताईस, तो ये हो गया सत्ताईस के बराबर, पहला समीकरण बन गया, ठीक। दूसरा, पांच दिन ले गए, इक्कीस दिया, पांच दिन में मतलब तीन दिन तो फिक्स था एक्स, कोई दिक्कत नहीं। फिर चौथे और पांचवें दिन उसने वाई दिया, मतलब कि टू वाई हो गया, वाई वाई मिलकर two y, y y y y four y, ये टू वाई मिलकर कितना हो गया सर, ये हमारे पास किराया जो पांच दिन का पड़ा वो इक्कीस रुपए पड़ा, तो ये इक्कीस रुपए पड़ा। ऐसे ही इक्वेशन इसको बनानी है और कुछ नहीं करना, सिंपल यही इक्वेशन बनेगी। हमारे पास पहली इक्वेशन बन गई, ये दूसरी इक्वेशन बन गई, दो समीकरण हमारे पास आराम से बन गए। ऐसे ही सेम पैटर्न से क्वेश्चन फॉलो होंगे। अगर किसी गाड़ी का क्वेश्चन आता है कि अब वो बस से कोई जा रही है, बस से अगर कुछ गई किलोमीटर, तो मान लिया कि उसने 10 किलोमीटर तक का जो किराया दिया वो फिक्स किराया था, लेकिन अगले किलोमीटर से वो फिर क्या हुआ कि वो किराया जो था वो अलग से अतिरिक्त किराया पड़ने लगा। तो 10 किलोमीटर का जो था वो हम फिक्स मान लेंगे कि वो ये एक्स है, और अगला अगर वो 15 गई है तो अगले से फिर हम वाई मान लेंगे, तो y y y y y, पांच वाई हो जाएंगे और x प्लस पांच वाई बन जाएगा, और उसका जितना रुपए लग रहा होगा इक्वल टू हम उसका उतना रुपए लिख देंगे।
ऐसे यहाँ पर पुस्तक की बात हो रही तो पुस्तक के रूप में समीकरण बना ली। सेम ऐसे ही समीकरण बनानी और कुछ नहीं करना है, ऐसे आप नॉर्मली समीकरण बना लोगे। अब यहाँ पर आपको कौन सी विधि लगाना आसान दिख रहा है, यहाँ पर भी x का गुणांक वन है, यहाँ पर भी x का गुणांक वन है, मतलब कि विलोपन विधि से सर आसानी से हो जाएगा। अगर इसको हम घटाने पर करेंगे तो यहाँ माइनस का चिन्ह लगा के हम आसानी से हल कर सकते हैं। तो बस हल कर लो, बस यहीं से ऐसे ही हल हो जाएगा। घटाने पर, घटाने पर क्या होगा सर, ये माइनस हो जाएगा, ये माइनस हो जाएगा, ये माइनस हो जाएगा, ये कट गया, फोर वाई से ये गया टू वाई बराबर कितना, सत्ताईस से इक्कीस चला गया, कितना बचा छह, तो यहाँ से y बराबर सर आ गया दो तीन छह। मतलब कि जो अतिरिक्त किराया पड़ रहा था वो y बराबर कितना पड़ रहा था, तीन पड़ रहा था, तीन रुपए पड़ रहा था, क्योंकि टोटल सत्ताईस रुपए उसे दिया है। मान लो जो पहली बुक ले गई है तो तीन रुपए उसमें अतिरिक्त y दिन का किराया था, तीन तीन छह तीन नौ तीन बारह, ये अतिरिक्त किराया उसने दिया। तो हमें y का मान निकालना है अतिरिक्त किराया प्रत्येक दिन का, तो वो y बराबर तीन आ गया। अब y का कोई भी मान किसी भी समीकरण में रख दो, y का ये मान किसी भी समीकरण में रख दो, एक में या दो में, तो आराम से मान निकल आएगा। दूसरे पेज पे कर लेते हैं, समीकरण एक से लिख देते हैं, एक ही में रख देते हैं, कोई दिक्कत नहीं। समीकरण एक से, समीकरण एक क्या है, x प्लस फोर वाई, तो x प्लस फोर वाई की जगह मान रख रहे हैं कितना है तीन, इक्वल टू कितना है सत्ताईस, तो x प्लस चार तिया बारह इक्वल टू सत्ताईस, तो x बराबर कितना आ जाएगा सत्ताईस माइनस बारह, तो x बराबर सर यहां से आ जाएगा कितना पंद्रह। तो x मतलब की हो गया फिक्स किराया जो है, फिक्स किराया सर पंद्रह रुपए है, तो यहां पे लिख दो, सीधे अलग से लिखते हैं। नियत किराया हम किसको माने थे, x को, तो नियत किराया, नियत किराया कितना है सर, नियत किराया जो हमने x माना था वो पंद्रह रुपए है, ठीक। और जो हमारे पास अतिरिक्त किराया पड़ रहा है वो कितना है y, वो हमने अतिरिक्त किराया y माना था, और अतिरिक्त किराया कितना है यहाँ पे लिखते हैं अतिरिक्त किराया, तो अतिरिक्त किराया जो हमने y माना था वो सर तीन रुपए है, ठीक। तभी तो देख लो तीन तीन छह तीन नौ तीन बारह, बारह रुपए इसने अलग ये दिए और x पंद्रह अलग दिए, तो बारह और पंद्रह मिलके टोटल उसने कितने रुपए दिए, सत्ताईस रुपए सर दिए। ये दिख रहा है सत्ताईस रुपए दिए। ये तीन और तीन छह रुपए यहाँ पे अतिरिक्त दिन के दे दिए, और x के कितने दिए, x के सिंपल उसने पंद्रह दिए, तो पंद्रह और छह इक्कीस रुपए टोटल उसने दिए। तो ये हमें दिख रहा है कि यहाँ पर सर कि फिक्स किराया बारह रुपए था, फिक्स किराया जो था वो पंद्रह रुपए था, बाकी अलग से अगर एक दिन तुम लेते हो तो उसका एक दिन का आपका किराया कितना पड़ेगा, तीन रुपए पड़ेगा, तब आपकी बुक आपके पास रहेगी। ऐसे क्वेश्चंस को हल करना, ऐसे समीकरण बनाने और आराम से आपका क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। सभी क्वेश्चन ऐसे तीन टाइप के क्वेश्चन बनते हैं। एक हॉस्टल पे और क्वेश्चन बनता है, खाना खाने पर क्वेश्चन बनता है कि इतने दिन खाना खाए तो उसका रुपये ये है, और अगले दिन से आप खाओगे तो उसका रुपये ये।
पैटर्न सेम रहेगा, हमें कॉन्सेप्ट सीख लेना, क्वेश्चन अपने आप सॉल्व हो जाएगा। पैटर्न सीख लो, ऐसे ही क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, आंसर आ जाएगा। ये हो गया दूसरे टाइप का थ्योरी का क्वेश्चन। हम पूरा टाइम दे रहे हैं थ्योरी टाइप के क्वेश्चन में क्योंकि बहुत डाउट रहता है, और ऐसे ही क्वेश्चन हमें अभी चैप्टर फोर में मिलेंगे। इसके बाद कोशिश करेंगे कि आपको चैप्टर फोर का करा दें। आप लोग जरूर हमें कमेंट करके बता दीजिएगा कि आपको किसका अगला वन शॉट चाहिए और कैसा था ये वन शॉट, जरूर हमें बता दीजिएगा। फिर उसके बाद उसके अकॉर्डिंग मैं आपको करा दूंगा, ठीक है। अब इसके बाद अगर हम बात करें तो अगर हम अगला क्वेश्चन देखते हैं इसी सेम थ्योरी वाले क्वेश्चन पर, तो क्या कह रहा है भाषा संबंधी क्वेश्चन, बहुत इंपॉर्टेंट जो हमारे पास क्वेश्चन आता है आयु से संबंधी, इंपॉर्टेंट है। सेम पैटर्न से ये भी क्वेश्चन सॉल्व होंगे, अभी बताते हैं कैसे करना है। क्या कह रहा है क्वेश्चन पढ़ो। कह रहा पांच वर्ष पूर्व नूरी और सोनू की आयु की बात हो रही है, ठीक, कि तीन गुनी थी, दस वर्ष पश्चात नूरी की आयु सोनू की आयु की दो गुनी हो जाएगी, तो नूरी और सोनू की आयु ज्ञात करो। कितने लोगों की बात हो रही है सर? नूरी की बात हो रही है और सोनू की बात हो रही है, सिर्फ दो लोगों की बात हो रही है। तो आपको एक टेबल बनानी सिंपल सी, आराम से उससे क्वेश्चन सॉल्व होंगे। कैसे देखो, टेबल का मतलब क्या है, कितने लोगों की बात हो रही है सर? नूरी की बात हो रही है, ठीक, और किसकी बात हो रही है? सोनू की बात हो रही है, तो ठीक, हमने बना लिया नूरी और सोनू, ठीक, ये हमने बना लिया, ठीक। हमने ऐसी कुछ टेबल बना ली, इसमें नूरी लिख लिया और सोनू लिख लिया। इधर हमने जो जितने लोगों की बात हो रही वो लिख ली, तो दो लोगों की बात हो रही तो दो लोग लिख लिए। अब आओ, सबसे पहले कॉलम में आपको क्या लिख देना है, वर्तमान आयु लिख देना है, कुछ नहीं करना है। इससे बहुत क्वेश्चन आसान हो जाता है, अभी देखना कैसे। सबसे पहले वर्तमान आयु तो निकालनी है कि वर्तमान आयु है क्या, नहीं दी गई है तो हम मान लेंगे, दी गई है तो उसको हम लिख लेंगे। इसके बाद क्या क्या बात हुई है देखो, पांच वर्ष पूर्व आयु की बात हुई है तो यहां पर लिख लेते हैं पांच वर्ष पूर्व, ठीक, जिस जिस आयु की बात हुई है, जिस जिस समय की, उस समय की बात कर लेते हैं। तो पांच वर्ष पूर्व की बात हुई है और इसके बाद तीन गुनी होती है, तथा दस वर्ष पश्चात, दस वर्ष पश्चात की बात हुई है। दो प्रकार की बातें हुई हैं और कोई बात नहीं हुई है, ये हुई है दस वर्ष पश्चात की बात। बस इतना सा हमें काम करना है। यहाँ पर दो लोगों की बात हुई है, नूरी और सोनू। अगर तीन होते तो तीन लिख लेते, चार होते तो चार लिख लेते। और कब की बात हुई है वो बात करेंगे। पहला कॉलम तो वर्तमान आयु का बनाना है, बात हुई हो या ना हुई हो, वर्तमान आयु का बना लिया। फिर बात देखिए हमने कि पांच वर्ष पूर्व की बात हुई है तो पांच वर्ष पूर्व लगा लिया, और दस वर्ष पश्चात की बात हुई है तो दस वर्ष पश्चात लिख लिया। कुछ भी हो सकता है, आठ वर्ष पश्चात, बीस वर्ष पूर्व, तो वो आप दोनों जगह आप ऐसे लिख लीजिए और कुछ ना करिए। और वर्तमान आयु को आप मान लीजिए, अगर दी गई है तो लिख दीजिए कि ये है, अगर नहीं दी गई तो आप मान लीजिए। क्या मानेंगे कि माना नूरी की वर्तमान आयु यक्स है और सोनू की वर्तमान आयु वाई है, ठीक, ऐसा नहीं कि इसको y नहीं मान सकते, इसको x नहीं मान सकते हो, बदल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन सिंपल वे, जो सिंपल पैटर्न है, जो फिक्स पैटर्न है, इसके हिसाब से चलो, ज्यादा एक्सपेरिमेंट नहीं करो, आराम से ऐसे क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। नूरी हमारे पास x मान ली वर्तमान आयु, सोनू की हमने y मान ली। अब पांच वर्ष पश्चात नूरी की आयु क्या होगी? अगर x थी वर्तमान, मेरी आयु समझो, मेरी आयु आज अगर 25 वर्ष है तो पांच वर्ष पूर्व कितनी होगी? 20 होगी, सीधी सी बात है। 40 वर्ष है तो पांच वर्ष पूर्व कितनी होगी? 35। नूरी की आयु कितनी है? x, तो पांच वर्ष पूरी की पूर्व कैसे होगी? पूर्व मतलब पांच वर्ष पहले, तो x माइनस पांच। ऐसे सोनू की आयु अगर आज y है तो पांच वर्ष पूर्व कितनी होगी? y माइनस पांच, सीधी सी बात ही है, तो y माइनस पांच हो गया। आ जाओ अब दस वर्ष पश्चात, पश्चात का मतलब समझ रहे हो कि दस वर्ष बाद, मतलब मेरी आयु आज अगर तीस वर्ष है तो दस वर्ष बाद मेरी कितनी हो जाएगी? चालीस। आपकी अगर आज आयु जो आपकी है वो चौदह वर्ष है तो दस वर्ष बाद कितनी हो जाएगी? चौबीस वर्ष। तो सीधी सी बात है, आज हमारी कितनी एक्स, क्योंकि वर्तमान से करेंगे, ऐसा ना समझना पांच वर्ष पूर्व से फिर दस वर्ष पश्चात करो, नहीं, वर्तमान से, क्योंकि हम आज की बात कर रहे हैं ना कि आज से दस वर्ष पश्चात, तो x से दस वर्ष पश्चात x प्लस टेन जोड़ देना है बस, y से दस वर्ष बाद मतलब y प्लस टेन, कुछ आयु बढ़ेगी ना तो y प्लस टेन हो गई, बस इतना काम कर लो पहले आराम से क्वेश्चन, फिर आराम से इक्वेशन से हल हो जाएंगे। अब इक्वेशन देखना कितनी आसानी से बनती है। क्या बात कर रहा है, अब बात कर रहा है पांच वर्ष पूर्व नूरी की आयु, तो पांच वर्ष पूर्व की बात कहां हुई है? यहां पर हुई है सर, तो पहले इसी की बात कर लेते हैं। पांच वर्ष पूर्व नूरी की आयु, तो पांच वर्ष पूर्व नूरी की आयु कितनी है? एक्स माइनस पांच, लिखा एक्स माइनस पांच। सोनू की आयु की, सोनू की आयु कितनी है? वाई माइनस पांच, ठीक। सोनू की आयु की तीन गुनी थी, तो सोनू की आयु की तीन गुनी थी पांच वर्ष पूर्व नीरू की आयु। पहला यहां से बन गया, यहां से एक्स वाई में एक समीकरण बन जाएगा। अगला बनाओ, अगला क्या कह रहा है? कह रहा है दस वर्ष पश्चात, दस वर्ष की बात कहां हुई है? यहां पर, ये हुई है दस वर्ष पश्चात। यहां पे लिखते हैं दूसरा समीकरण, दस वर्ष पश्चात किसकी बात हो रही है? नूरी की आयु। दस वर्ष पश्चात नूरी की आयु कितनी? एक्स प्लस टेन, तो यहां पे लिखा एक्स प्लस टेन, कोई दिक्कत नहीं। सोनू की आयु की दो गुनी हो जाएगी, सोनू की आयु कितनी है? वाई प्लस टेन, दस वर्ष बाद, तो वाई प्लस टेन की दो गुनी हो जाएगी, तो दो गुनी कर दे, कोई दिक्कत नहीं। एक यहां से बनाएंगे, एक यहां से बनाएंगे, दो समीकरण बन जाएंगे, किसी से भी हल कर लेंगे, दो दो विधियां हैं, प्रतिस्थापन विलोपन कुछ भी लगा के हल कर लेंगे। चलो बनाते हैं, कैसे होगा? X माइनस पांच इक्वल टू थ्री वाई माइनस पंद्रह, ठीक है। अब यहां से x बराबर कितना आ जाएगा? ये आ जाएगा थ्री वाई माइनस पांच इस साइड ले जाते हैं तो माइनस बीस हो जाएगा, ठीक, लिख देते हैं माइनस पंद्रह और माइनस प्लस पांच, बीस नहीं होता भाई, थ्री वाई माइनस टेन, तो x बराबर आ गया थ्री वाई माइनस का टेन। एक समीकरण ये बन गया, एक यहां से बना लेते हैं। यहां से क्या है, x प्लस टेन है, x प्लस टेन रहने दो, ये हो जाएगा टू वाई प्लस ट्वेंटी। इसको हम समीकरण एक दे देते हैं, इसको हमने समीकरण एक दे दिया। X की वैल्यू तुमने यहाँ से निकाली, डायरेक्टली निकल आई x की वैल्यू। इस x की वैल्यू को यहाँ पर रख देते हैं, क्योंकि यहाँ से x की वैल्यू निकली आई है और यहाँ रखेंगे तो ये माइनस टेन है, ये प्लस टेन है, कैंसिल होएगा। देखना कैसे, समीकरण एक से लिखते हैं, प्रतिस्थापन विधि लगा रहे हैं समीकरण एक से। तो समीकरण एक से हम क्या कर रहे हैं, इस x के मान को यहाँ पर रख रहे हैं, रख दो x के मान, तो क्या है थ्री वाई माइनस टेन, ये है plus ten equal to two y plus twenty. ये दस से दस कैंसिल हो गया, थ्री वाई, टू वाई को इस साइड ले आए, minus two y equal to बीस, तो y बराबर कितना आ गया बीस। वायु जो है, y, y कौन है, सोनू, तो सोनू की आयु कितनी है, वर्तमान में बीस वर्ष है। अगर हमने वर्तमान आयु निकाल ली, फिर वो चाहे दस वर्ष बाद की पूछे, दस वर्ष पहले की पूछे, बीस वर्ष बाद की पूछे, बीस वर्ष पहले की पूछे, तो हम आराम से निकाल सकते हैं उसमें जोड़ घटा के। वायु की कितनी आ गई, सोनू की आयु कितनी आ गई, बीस वर्ष। अब वाई का मान किसी भी समीकरण में यहाँ पे रख लेते हैं, समीकरण एक में फिर से लिखते हैं यहाँ पे समीकरण एक से, समीकरण एक से हम क्या करते हैं, यहाँ पर y का मान रखते हैं, तो x बराबर हो गया तीन गुणे बीस माइनस दस, तो x बराबर कितना आ जाएगा, बीस तीन साठ माइनस दस, x बराबर आ गया पचास। मतलब x कौन था, x था सर नूरी, तो नूरी की जो आयु है वो पचास वर्ष है, सोनू की आयु आयु जो है वो बीस वर्ष है। सीधी सी बात है, हमें क्या बताना है, आयु कितनी है, तो बस सिंपल हमें वर्तमान आयु बतानी है, तो वही लिख देते हैं, यहां पर लिखते हैं आंसर डाल के सीधा। आता नूरी की आयु कितनी है, नीरू नूरी की आयु हमारे पास है सर पचास वर्ष, पचास वर्ष। और सोनू की आयु, सोनू की आयु है, सोनू की आयु है बीस वर्ष। दोनों की हमने आयु यहां पर निकाल दी, यही इस बात का आंसर हो जाएगा कि यहाँ पर सर अतः नूरी की आयु पचास वर्ष है, सोनू की आयु बीस वर्ष है। यही काम करना है, इसमें बस कुछ नहीं करना होता। ये टेबल कुछ ऐसा कुछ भी नहीं है, टेबल आसान है एकदम। आप पहले जितने लोगों की बात हो रही है, मैं एक बार फिर से रिपीट कर रहा हूं ध्यान से, कि जितने लोगों की बात हो रही है वो लिख लो, ठीक। उससे पहले कॉलम में क्या करो, वर्तमान आयु लिख लो, आगे जितने भी बात हो रही हो। अब क्वेश्चन के अकॉर्डिंग चलेंगे, वर्तमान आयु तो लिख ही लेना है, फिर आप क्वेश्चन के अकॉर्डिंग क्या चलोगे कि यहाँ पर पांच वर्ष पूर्व की बात हुई है तो पांच वर्ष पूर्व की बना ली, दस वर्ष पश्चात की बात हुई है दस वर्ष पश्चात की बना ली। मान लो इसके बाद और बात हुई होती कि पंद्रह वर्ष बाद, तो पंद्रह वर्ष पश्चात वाला और बना लेते कि दस वर्ष पश्चात, फिर उसके बाद पंद्रह वर्ष पश्चात, उसके अकॉर्डिंग फिर चलेंगे। एक्स वाई हमने वर्तमान आयु मान लो, फिर इसके बाद जो बातें हो रही हैं उसके अकॉर्डिंग कर लो कि वर्तमान आयु पांच वर्ष पूर्व कितनी होगी तो एक्स माइनस पांच, ये वाई माइनस पांच हो जाएगी। पश्चात मतलब आगे की तो x plus ten y plus ten हो जाएगी। अब क्वेश्चन में उसी की बातें हुई है तो समीकरण बन ही जाएगा कि पांच वर्ष पश्चात नूरी की आयु सोनू की आयु की तीन गुनी है, नूरू की आयु सोनू की आयु की तीन गुनी है, इससे समीकरण एक बन गया। फिर समीकरण दो बन गया कि दस वर्ष पश्चात नूरी की आयु सोनू की आयु की दो गुनी है, उससे एक समीकरण दो बन गया। एक दो को हल करके प्रतिस्थापन विलोपन कोई लगा लेना, आंसर आ जाएगा। बस हमें थोड़ा ध्यान रखना होता है कि कौन सी विधि कब लगानी है, जिससे क्या होगा कैलकुलेशन इजी रहे और हमारा कम टाइम में क्वेश्चन सॉल्व हो जाए, जो आगे के क्वेश्चन में ज्यादा टाइम बर्बाद ना करना पड़े, तो उसके अकॉर्डिंग हम लोग सॉल्व करेंगे, वो प्रैक्टिस से हमें आ जाएगा। क्लियर है? तो ये हो गया आयु पर आधारित क्वेश्चन एक, जो कि इंपॉर्टेंट है। जितने भी क्वेश्चन मैं थ्योरी के करा रहा हूं, जो भी क्वेश्चन मैंने अभी तक करा है, सारे कॉन्सेप्ट के अलग अलग क्वेश्चन कराऊंगा ताकि पूरा रिवीजन हो जाए, ठीक है ना। तो सारे इंपॉर्टेंट है, कोई ऐसा ना सोचना कि सर क्वेश्चन इसमें इंपॉर्टेंट कौन से, सारे इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन। अब इससे कम नहीं हो सकता कि और कम कुछ इंपॉर्टेंट नहीं, फिर पूरा फिर दिक्कत करेगा। हमें सारा कवर करना है तो फिर पूरे एक एक क्वेश्चन सभी लोग लगाओगे। अगला करते हैं एक और क्वेश्चन, दसवां क्वेश्चन, बहुत बढ़िया क्वेश्चन, बहुत ही मजेदार क्वेश्चन। इस क्वेश्चन को करने के लिए मजा आता है क्वेश्चन। क्या कह रहा है, अंकों का क्वेश्चन है। कह रहा है, सबसे बात पहले समझो कि दो अंकों की संख्या का अंकों का योग नौ है। पहले थोड़ा अंकों के बारे में समझते हैं कि क्या बात हो रही है। दो अंकों की संख्या के बारे में थोड़ा सा बात करते हैं, बेसिक सी बात करते हैं, बालिया ध्यान से समझना। मान लो एक संख्या मैंने लिखी 42, 57, 92, ये दो अंकों की संख्या है सारी, ये सारी आपको दिख रही है दो अंकों की संख्या है, दो अंक है इसमें, ठीक है। अगर हम इनके अंकों को पलट दें, अंकों के पलटने का मतलब क्या है कि चार जो दो चार और दो लिखा है वो दो और चार हो जाए। जैसे इकाई के स्थान पे दो था, दाई के स्थान पे चार था, तो दाई वाला इकाई हो गया, इकाई वाला दाई हो गया, ठीक। ये क्या हो जाएगा, सात पांच हो जाएगा। ये क्या हो जाएगा, दो नौ हो जाएगा। ये मतलब होता है अंकों को पलटने का। दो अंकों की संख्या और उनका पलटने का मतलब हो गया कि इसको हमने आपस में पलट दिया, बस उनके स्थान बदल दिए, पलट दिए, ठीक, कोई दिक्कत नहीं। अब अगर हमें कोई दो संख्या, दो अंकों की संख्या माननी है, एज्यूम करनी है, सिंपल सी बात समझो, कोई भी दो अंकों की संख्या हमें मानना है तो क्या हम x इंटू वाई मान सकते हैं कि x और y है, ऐसे दो अंकों की संख्या मान सकते हैं? छोटी सी बात बताओ कि एक हमने मान लिया x है, एक अंक एक y है, क्या ऐसे माना जा सकता है? देखते हैं। तो सर चार और दो है, मान लो चार हमारे पास x है और y हमारे पास क्या है, दो है। X और y काहे में लिखे हैं सर? X y अगर नॉर्मली ऐसे लिखे हैं, अभी इसको हटाओ, एक्स वाई अगर हमें ऐसे लिखे हैं तो कैसे लिखे? गुणा में लिखे हैं। सिंपल सा दिख रहा है कि x इंटू वाई लिखा है, एक्स वाई लिखा मतलब क्या है, मल्टीप्लाई में लिखे कि गुणा में हो जाएगा सर इनका। तो x अगर चार है, y अगर दो है, इनका मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा, चार दूना आठ। क्या ये आठ के बराबर है? ये तो बयालीस है, तो ये गलत होगा ना। मतलब हम किसी संख्या को, दो अंक की संख्या को ऐसे एक्स वाई नहीं मान सकते। अगर एक्स वाई माना तो वो आपस में गुणा में लिखे तो चार गुणे दो करेंगे तो आठ आएगा, पांच गुणे सात करेंगे पैंतीस आएगा, नौ दूने दो करेंगे अठारह आएगा। तो ये बानवे है, ये सत्तावन है, बयालीस है, वो संख्या तो नहीं मिल रही। तो इसे सर कैसे मानना होता, सबसे इंपॉर्टेंट चीज वही है कि इसे माना कैसे जाए, इकाई और दाई के अंक को माना कैसे जाए। तो रटना नहीं है, समझना है कि अगर एक्स वाई लिखा है तो मल्टीप्लाई में चार गुणे दो करेंगे तो आठ आएगा। ऐसे ही अगर हम पांच और ये सात मानते हैं, इनका गुणा होगा तो पांच सते पैंतीस आएगा, जबकि संख्या हमारी सत्तावन है, पैंतीस नहीं हो सकता। तो क्या करना है, तो बेसिक सी बात यह है कि आप बयालीस को हम दो प्लस चार गुणे दस नहीं लिख सकते कि दो प्लस चार गुणे दस। दस क्यों लगाया? क्योंकि जब हमारे पास दहाई का अंक होगा वहां पर वो क्या हो रहा होगा, दस से गुणा हो रहा होगा। तो दो चार दहम चालीस और दो क्या हो जाएगा, बयालीस। तो यहां से हम इसको क्या लिखेंगे, अगर यक्स वाई माना है तो y प्लस टेन एक्स, ठीक, ये हमारे पास हो जाएगी संख्या। ऐसे ही अगर हमने सत्तावन ली है संख्या तो सत्तावन कैसे होगी सर, इकाई का स्थान ऐसे ही रख दो सात, इकाई हमारे पास क्या है, यहाँ पर y लिखा है, ये इकाई पर है, और y हमारे पास क्या है, दहाई पर है, ठीक, इसलिए हमने y यहाँ पर रखा टू की जगह, क्योंकि ये इकाई पे है, x दहाई पे है तो चार एक्स पे है तो x की जगह चार हो गया, सत्तावन है तो इसको हम लिख सकते हैं सर सात प्लस पांच गुणे दस या दस गुणे पांच, दस गुणे सीधा पांच लिख सकते हैं, पांच धाम पचास, सात सत्तावन, तो इसको क्या लिखोगे, इसको हम लिखेंगे y प्लस टेन एक्स, क्या हो जाएगा, y प्लस टेन एक्स हो जाएगा। अब अगर अंकों को पलटा जाए तो अंक को अगर पलटते हैं तो क्या होगा, अंक पलटने पर, तो अंक पलटने का मतलब क्या हुआ कि ये हो जाएगा टेन वाई प्लस का एक्स, क्या हो जाएगा, टेन वाई प्लस का एक्स, कि जो हमारे पास अंक को अगर पलटोगे तो ठीक क्या हो जाएगा, x plus, x plus ten y हो जाएगा ना, हाँ या x ten y plus x लिख लो, कोई बात मतलब नहीं, तो सिंपल एक्स मतलब पहले लिख रहे हैं इकाई, तो एक्स प्लस टेन वाई हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। अंक को पलटते हैं तो सर जो y होगा वो टेन के साथ आ जाएगा, x जो होगा वो ऐसे आ जाएगा, तो x प्लस टेन वाई हो जाएगा। ये बात समझ में आई कि अंकों को अगर हमें मानना है तो हम इसको इस रूप में मानेंगे y प्लस टेन एक्स, y जहां इकाई का स्थान है, x हमारे पास दहाई के स्थान पर हमें दिख रहा है, y हमारे पास इकाई के स्थान है, x हमारा दहाई के उसके पे चल रहा है, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक। तो यहां से क्वेश्चन को सॉल्व करना शुरू करते हैं, लिखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करना है, इसको हटा देते हैं, ये बात तो समझ में आएगी, यहीं से लिखते हैं क्वेश्चन में कि कैसे हमें मानना है। ये सबसे बेसिक ट्रिक है, इससे समझ में आ जाएगा कि हमें, क्योंकि मानना ही इंपॉर्टेंट है, बाकी तो आप क्वेश्चन सॉल्व ही कर लोगे, क्वेश्चन तो सॉल्व करना आ ही गया। लिखते हैं, माना दो अंकों की संख्या का इकाई का अंक x है तथा दहाई का अंक y है, ठीक। ऐसा नहीं कि इसको y x नहीं कर सकते, बस इक्वेशन में ध्यान रखना है कैसे रखा है। माना दो अंकों की में संख्या जो है उसका इकाई का अंक हमने x मान लिया, दहाई का अंक हमने y मान लिया, तो अंकों की दो अंकों की संख्या क्या बन जाएगी, दो अंकों की संख्या हो जाएगी, दो अंकों की संख्या, ये हमारे पास क्या हो जाएगी, ये हमारे पास हो जाएगी sir y plus ten x, ठीक, ये हमारे पास संख्या हो जाएगी, ठीक। अब क्या कह रहा है, अब क्वेश्चन पर आ जाते हैं। अगर इनके अंकों को पलट दिया जाए तो लिख देते हैं यहाँ पर, वो भी लिख देते हैं। तीन लाइनें बहुत इंपॉर्टेंट हैं। पहली लाइन तो ये हो गई, दूसरी ये हो गई, दो अंकों की संख्या हो गई y प्लस टेन एक्स, ठीक। इकाई के स्थान पर में दिख रहा है x है, y पर दस है, तो यहाँ पर क्या होगा, अंकों को पलटने के बाद संख्या, पलटने पर संख्या, तो अंकों को पलट देंगे संख्या तो क्या हो जाएगा, x प्लस टेन वाई हो जाएगी, कोई दिक्कत नहीं। ये x के कैसा आएगा यहाँ पर, y हमारे पास यहाँ पर पहुंच जाएगा, अंक पलट जाएंगे तो x प्लस टेन वाई हो जाएगी। अब प्रश्नानुसार आ जाओ, प्रश्नानुसार बात करते हैं। प्रश्नानुसार क्या बात करते हैं, क्या क्या कह रहा है क्वेश्चन, कह रहा है पहली लाइन, दो अंकों की संख्या के अंकों का योग। अंक हमने कौन माने, x और y, तो अंक हमारे पास है x और y, इनका योग क्या दिया गया है, नौ के बराबर है, अंकों का योग नौ के बराबर है, समीकरण एक। इस संख्या को नौ से गुना करते हैं, इस संख्या को मतलब जब दो अंकों की संख्या बन गई तो कौन सी बनी ये, इस संख्या को y प्लस टेन एक्स को अगर हम नौ से गुना करते हैं, कर दिया, इस संख्या के नौ गुणों का, भाई फिर से लिखते हैं, फिर से पढ़ते हैं, रुको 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 रुको, क्या कह रहा है, कह रहा है इस संख्या का नौ गुना संख्या के अंकों को पलटने से बनी संख्या का दो गुना है। क्या कह रहा है, बात समझो, इस संख्या, इस संख्या को लिखा भाई, कौन सी संख्या थी, y प्लस टेन एक्स, इसके नौ गुने, इसका नौ गुना किया, नौ गुनों के संख्या के अंकों को पलटने से बनी, अंकों को पलटने से कौन सी संख्या बनी, x प्लस टेन वाई, ठीक, ये संख्या बनी। पलटने से बनी संख्या का दो गुना, पलटने से बनी की संख्या का दो गुना है, ये कह रहा है। ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है। कह रहा है कि इस संख्या का नौ गुना, इस संख्या कौन सी, जो संख्या बनी दो अंकों की, y प्लस टेन एक्स बनी, इस संख्या का हमने नौ गुना किया, फिर इनके अंकों को पलटने से बनी संख्या x प्लस टेन वाई के दो गुना के बराबर है, के दो गुना के बराबर है, वो हमने यहां पर बराबर कर दिया, वही क्वेश्चन में कह रहा है। तो क्वेश्चन पढ़ना बहुत इंपॉर्टेंट है कि कैसे इक्वेशन फ्रेम हो रही है, ठीक। अब इसको हल कर लेते हैं यहां से, तो हमारे पास कुछ ना कुछ मान निकलेगा, एक समीकरण ये, एक यहां से कुछ मिल जाएगा, तो दोनों से कुछ ना कुछ हो जाएगा। नाइन वाई इक्वल टू नब्बे एक्स बराबर टू एक्स प्लस बीस वाई, एक्स को इधर लाते हैं, वाई को उस साइड ले जाते हैं, तो ये हो जाएगा नब्बे एक्स माइनस का टू एक्स बीस वाई माइनस का नौ वाई, ये क्या हो जाएगा अट्ठासी एक्स इक्वल टू ग्यारह वाई, ठीक, ये हो जाएगा अट्ठासी एक्स इक्वल टू ग्यारह वाई। काटते हैं इसको, काट देते हैं, ग्यारह एकम ग्यारह, ग्यारह अट्ठे अट्ठासी, तो ये कितनी बन जाएगी, ये बन जाएगी एट एक्स बराबर वाई। ये हमारे पास समीकरण दो बन गई, एट एक्स बराबर वाई। इसको हल करने से अब एट एक्स बराबर वाई हमारे पास समीकरण है, एक समीकरण एक है, y का सीधा मान एट एक्स जो है वो हम यहां पर रख देते हैं समीकरण एक में, समीकरण में एक से हम करते हैं बात, समीकरण एक से ठीक, तो समीकरण एक में हम क्या करते हैं, y का मान रख देते हैं। y का मान क्या है, एट एक्स बराबर नाइन, ये कितना हो जाएगा नाइन एक्स बराबर नाइन, तो x बराबर कितना आ जाएगा वन, मतलब कि उसका इकाई का अंक तो एक आ गया। X क्या था, इकाई का अंक, वो हमारे पास एक आ गया। दहाई का अंक कैसे मिलेगा, x का मान यहाँ रख दो, समीकरण दो से करते हैं, वहीं आसानी से मिल जाएगा। समीकरण दो से x का मान यहाँ पर रखो, आठ गुणे वन इक्वल टू वाई, तो y बराबर कितना आ जाएगा आठ, मतलब उसका जो दहाई का अंक है वो हमारे पास क्या है आठ। तो हम लिख देते हैं अतः दो अंकों की संख्या पूरा लिखते हैं, अतः दो अंकों की संख्या, यहां से तुम इसमें भी रख सकते हो कि y की जगह हमने क्या रखा आठ, x की जगह हमने क्या रखा वन, x की जगह वन रखोगे तो दस प्लस आठ मतलब कि हमें क्या मिल जाएगा अठारह मिल जाएगा। तो सीधे रखते हैं दो अंकों की संख्या, y की जगह क्या रखोगे सर, y का मान आया आठ, x का मान क्या आया दस, x का मान आया वन, तो आठ और प्लस दस मतलब कि संख्या हमारे पास कितनी आ गई अठारह। तो दो अंकों की संख्या है वो हमारे पास कितनी है अठारह। यही इसका राइट आंसर है कि दो अंकों की जो संख्या होगी वो कितनी होगी सर अठारह होगी। इस वाले हमने जो संख्या हमने यहाँ पे माना था इसमें हमने रख दिया कि दो अंकों की संख्या हमने y प्लस टेन एक्स मानी थी, y हमारे पास क्या था दहाई का अंक जो हमने आठ रख दिया, x हमारे पास इकाई का अंक क्या हमारे पास आया था वन, तो ये हो गया हमारे पास आंसर कि आठ और दस अठारह इस दो अंकों की संख्या की बात होगी। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को एक बार ऐसे देखोगे फिर एक बार बिना देखकर ये सारे क्वेश्चन लगाओगे जो मैंने आज क्वेश्चन लगाए। पहले आप पूरा लेक्चर रिवाइज करोगे, पूरा लेक्चर देखोगे, एको मिनट का छोड़ना नहीं है, पूरा लेक्चर देखना, कॉन्सेप्ट से भरा हुआ लेक्चर है और बेहद इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर मन से तुमने देख लिया पूरा लेक्चर तो पूरा द्विघात जो हमारे पास दो चर वाले रैखिक समीकरण युग्म में इसका पूरा रिवीजन हो जाएगा, ये मेरी गारंटी, ठीक है। तो यहाँ तक के जो हमारे पास क्वेश्चन थे इतने ही क्वेश्चन थे आज हम लोगों को जो करने थे। सारे क्वेश्चन हम लोग सारे टाइप सारे टाइप के हमने क्वेश्चंस कर लिए हैं, मैक्सिमम टॉपिक हमने सारे कवर कर लिए हैं कि क्या क्या चीजें हो सकती हैं। ग्राफी विधि के बारे में हमने नाइन से भी थोड़ा रिवाइज करा दिया कि दो चर वाले रैखिक समीकरण भी क्या होते हैं, फिर समीकरण युग्मों को समझा, युग्म मतलब हो गया था जोड़े कि दो समीकरणों की बात हो रही होगी। उसके बाद हम आ गए ग्राफी विधि पर कि कैसे ग्राफ से हमें पहचानना है कि रेखाएं समांतर हैं, प्रतिच्छेदी हैं, संपाती हैं, उस टेबल को भी हमने अच्छे से पढ़ लिया, वो टेबल भी बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर हम आ गए दो विधियां जो हमारे पास हल करने की थी कि हमारे पास प्रतिस्थापन विधि थी, विलोपन विधि। उसमें नॉर्मल क्वेश्चन बनते हैं कि दो समीकरण दे देगा, फिर कह देगा एक्स वाई के मान निकालो, विलोपन विधि के द्वारा निकालो या प्रतिस्थापन विधि के द्वारा निकालो, या फिर क्वेश्चन जो बनेगा वो फिर थ्योरी वाला क्वेश्चन बनेगा, इससे बाहर क्वेश्चन नहीं आएगा। इतनी प्रैक्टिस करके जाओगे पूरे क्वेश्चन आप लोग सॉल्व करके आओगे, ठीक है। तो बस यहीं पे आज अपना लेक्चर फिनिश करेंगे। कैसी थी क्लास जरूर हमको सभी लोग बताएंगे, क्लास को लाइक रखेंगे, सब्सक्राइब कर लेंगे चैनल को, और क्लासेस को अपनी शेयर भी कर देंगे अपने जो भी दोस्त हैं सभी दोस्तों के पास कि ये वन शॉट सभी अवेलेबल है। अब मैं एक एक करके सारे ही वन शॉट कराऊंगा, उसके लिए परेशानी होने की जरूरत नहीं। मैं सभी के कमेंट भी पढ़ता हूँ, पिछली क्लास में जो कमेंट थे उसके अकॉर्डिंग ही मैंने ये चैप्टर चूज किया था। कुछ बच्चों के अच्छे से समझ में भी आया था, कुछ लोगों ने लिखा भी था वहां पर, वो मैंने सभी लोग को देखा था। तो सभी लोग कमेंट जरूर किया करें और जरूर अपनी बात बताया करें कि थी कैसी थी क्लास। नेक्स्ट क्लास हम करेंगे, हो सकता है द्विघात समीकरण का ही करा दें आपको, आपको अगर इच्छा है आप हमें जरूर कमेंट करके बताइएगा, उसके अकॉर्डिंग मैं आपको वो चैप्टर करा दूंगा। ठीक है, एक एक करके मैं सारे चैप्टर कराऊंगा, उसके लिए परेशान होने की नहीं जरूरत है। सभी लोग बस अच्छे से क्लासेस में मेहनत करते रहो, अच्छे से पढ़ते रहो, सबके अच्छे मार्क्स हैं। ठीक है, मिलते हैं अगले वन शॉट के साथ। टाटा बाय बाय।